आ, पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे सीईओ की एंगेजमेंट तय हो गई है, तो इस एपिसोड में हम आगे की शुरुआत करते हैं। और उससे पहले मैं ये बता दूँ कि अब ना ज़्यादा चैप्टर्स बचे नहीं हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि दो तीन वीडियो तक में शायद ये स्टोरी कंप्लीट हो जाएगी। आप में से किसी एक ने यहाँ पर एक स्टोरी को मेंशन किया है जो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मतलब उस आने वाली स्टोरी की एक झलक दूँगी कि हम कौन सी एक नई स्टोरी देखने जा रहे हैं। मैंने उस स्टोरी को कुछ दूर तक पढ़ा है, मुझे तो बहुत अच्छी लगी है, उम्मीद है कि आप लोगों की भी बहुत अच्छी लगे। ठीक है, चलिए आज का एपिसोड चालू करते हैं। तो यहाँ पर हमारे सीईओ का मैनेजर बोल, बोलता है कि सीईओ आपने आज का न्यूज़ देखा है क्या? हमने बहुत ही ज़्यादा पैसे कमाए हैं कमाए हैं और जितना हमने दो महीने में नहीं कमाए हैं उतना हमने अभी कमा लिए हैं करके। और हमारा जो रेवेन्यू समरी है उसके चार्ट्स भी बहुत अच्छे आए हैं और रूरू रेस्टोरेंट का एप्लीकेशन भी अप्रूव हो गया है और हमने प्लस फर्स्ट प्लेस लिया है डोमेस्टिक गेमिंग मार्केट में और हमने फर्स्ट हाफ में ही बहुत सारा पैसा कमा लिया है। तो हमारा जो सीईओ का जो मैनेजर है बड़ा खुश हो रहा होता है प्रॉफिट देख के, क्योंकि अभी इन्होंने नया बिजनेस चालू किया और इनके नए बिजनेस को चालू होते ही प्रॉफिट बहुत तेज़ी से हो रहा है। अब क्या होता है, सीईओ अपनी ही इमेजिनेशन में अपने वर्ल्ड में घूमा हुआ होता है और हमारा मैनेजर सीईओ के मुंह के ऊपर फ़ोन रख के दिखाता है कि देखो देखो कितना प्रॉफिट हुआ है और हमने 9.4 बिलियन का जो है प्रॉफिट कमा लिया है और हमें जो है इतना इतना काटने के बाद भी 6.6 का प्रॉफिट रह गया है और जो हमने अभी गेम से जो कमाया है उसका अर्निंग ये है और बड़ा खुश हो रहा होता है और बताता है कि टोटल हमारे पास 18 बिलियन हमने कमाए हैं करके और हमने जो है रिकॉर्ड तोड़ दिया है। और वो बहुत खुश होकर सीईओ को दिखाता है और बोलता है कि ओ my God, ये तो जस्ट बिगनिंग है कि हम लोग अभी और भी ज़्यादा पैसा कमाएंगे। मैं इमेजिन नहीं कर सकता हूँ कि हम जब नया प्रोडक्ट रिलीज़ करेंगे तो मार्केट कैसा होगा करके। और आप जो हो बहुत ही जीनियस हो मास्टर फैंग, और आप जो है लोगों की नेसेसिटीज़ को बहुत अच्छे से समझ लेते हो। और लोग क्या है अब बिना काम के और सोने के इससे रह नहीं सकते हैं, लेकिन उनको गेम तो खेलना ज़रूरी है और लोग क्या है बिना खाने के भी नहीं रह सकते हैं। और हमने लास्ट फ्यू मिनट्स में ही इतना जो मनी है हमने कमाया और कुछ हमारे पॉकेट से भी गया। ये सोच के।
और लोगों का मतलब कैसे लोगों ने उन, उनके प्रोडक्ट को पसंद किया। ये सोच के हमारा जो सीईओ का मैनेजर है वो तो खुशी से झूम ही उठता है और इधर उधर नाचने लगता है और दिखाता है कि उसके पॉकेट से कैसे पैसे निकल रहे हैं करके। सीईओ अभी भी सिर्फ हम करके हामी भरता है और तभी एक सवाल पूछता है कि कितना सही रहेगा और बोलता है कि ये सब कुछ बहुत ही जल्दी हो गया है करके और मुझे शायद ये बात को पहले बताना चाहिए था करके। तो क्या अब बहुत ही लेट होगा यदि हम इस बारे में डिस्कस करेंगे तो। लेकिन इसका मैनेजर समझ नहीं पाता है कि सीईओ कौन सा राग अलाप रहा है। तो सी सीईओ का जो मैनेजर है वो पूछता है कि बॉस आप क्या बात कर रहे हो। तो सीईओ एकदम से ब्लश करता है और बोलता है ओह मैं तुम्हें बताना भूल गया कि यू ये जो है और मैं इंगेज हो चुके हैं, हम दोनों का इंगेजमेंट हो गया है और ये सब इतनी जल्दी हुआ कि मुझे कुछ भी डिसाइड करने का मौका ही नहीं मिला और मैं अभी भी डिबेट कर रहा हूँ कि कितना अप्रोप्रिएट रहेगा और जो मेरा प्रॉपर्टी है वो तो सारा ही ही को ही जाएगा करके, और लेकिन फिर भी मुझे ट्रेडिशनल प्रोसेस और सेरेमनीज़ जो हैं उसके हिसाब से देखना पड़ेगा और हमारे जो फैमिली है वो एक दूसरे के सामने अपना फेस लूज़ नहीं कर सकती है। और चूँकि मैंने डिसाइड किया है कि मैं फैंग फैमिली को छोड़ दूँगा और जो सारा एसेट वगैरह और जितना भी प्रॉपर्टी था वो ग्रैंडफादर जो है वो रूरू के नाम पे छोड़ के गए हैं, तो मैं ऐसा कंसिडर कर रहा हूँ कि अब मैं ही फैमिली का मेंबर हूँ, तो मेरा स्टैंडर्ड जो होना चाहिए गिफ्ट प्रिपेयर करने का कुछ उसी हिसाब से होना चाहिए। तो मैं अभी भी श्योर नहीं हूँ कि किस टाइप का ट्रेडिशनल गिफ्ट मुझे ही फैमिली को देना चाहिए। और जो ग्रैंडपा हैं वो मुझे अपने फैमिली की तरह ट्रीट करते हैं, मतलब ही फैमिली के जो ग्रैंडपा हैं, और मुझे अपना जो सिंसियरिटी है मुझे ग्रैंडफादर को दिखाना चाहिए। तो मतलब हमारा इमेजिनेशन क्या है हमारे सीईओ का कि सीईओ जो है ये के ग्रैंडफादर को अच्छा तोहफ़ा देना चाहते हैं अपनी शादी पे, और वो क्योंकि ये के जो ग्रैंडफादर हैं वो सीईओ को बहुत अच्छे से ट्रीट करते हैं। और फिर सीईओ सोचता है कि लेकिन ये सारी चीज़ें जो है हमारा ये माइंड नहीं करेगा और मैं ये को एकदम परफेक्ट वेडिंग देना चाहता हूँ क्योंकि और ये जो है एक बहुत ही अच्छी बात है कि हम सेकेंड ईयर तक मतलब सेकेंड ईयर के आधे तक में वेट करेंगे करके, तो इतने दिनों में तो मैं कुछ अच्छी प्रिपेयरेशन कर ही लूँगा। और मुझे ऐसा लगता है कि मुझे मेरे ग्रेट ग्रैंड पा से भी पूछना चाहिए कि कौन सा दिन अच्छा रहेगा हमारी शादी के लिए, अप्रैल अच्छा रहेगा कि मई अच्छा रहेगा, और अभी ज़्यादा टाइम भी नहीं बचा है। तो सीईओ का मैनेजर ना बहुत कंफ्यूज रहता है और एकदम से बोलता है वेट, मुझे माफ़ करना सर, बट क्या हम काम के बारे में डिस्कशन नहीं कर रहे थे। मतलब अभी तक हमारा जो मैनेजर है वो अपने बिजनेस में कितना प्रॉफिट हुआ 18 बिलियन वो बता रहा है और बहुत ही खुश हो रहा है, लेकिन हमारा सीईओ कुछ भी नहीं सुन रहा है क्योंकि सीईओ के मन में तो लड्डू फूट रहे हैं कि उसकी शादी हो रही है और उसे शादी की प्रिपरेशन करनी है।
तो सीईओ एकदम से अपने होश में आता है और बोलता है, ओह सॉरी सॉरी, तुम कंटिन्यू करो, तुम क्या बता रहे थे। तो मैनेजर अपने मन में सोचता है कि भाई ये इतना लेज़ी क्यों है हमारा सीईओ, इसे तो वर्कहोलिक होना चाहिए, काम करना चाहिए, और यदि इसने काम में मेहनत नहीं की तो हम सारा पैसा खो देंगे। और तुम ऐसा मत सोचो कि तुम कुछ भी कर सकते हो क्योंकि तुम बॉस हो। ये सारी बातें हमारा मैनेजर अपने मन में सोचता है। अब दूसरी तरफ देखिए कि मैनेजर सोच रहा है कि एकदम परफेक्ट सब कुछ हो गया है और एकदम परफेक्ट रिपोर्ट भी मैंने कंप्लीट कर ली है, और बोलता है कि मैं काम पे जा रहा हूँ। और जाते जाते सीईओ बोलता है एक और एक चीज़, तो मैनेजर बोलता है हाँ बोलो क्या है। तो सीईओ बोलता है एक काम करो, मिस्टर झैंग को तुम कांटेक्ट करो और उन्हें एक ड्राफ्ट लेटर लिख के दो मिसेस फैन के बारे में। अपने फैन दू कौन है आप भूलिएगा मत, हमारे सीईओ की स्टेप दादी है, मतलब सीईओ के दादा की सेकंड वाइफ जो थी वो। तो मैनेजर ये सुनता है, बोलता है कि ये आप क्या कह रहे हैं। तभी इस मैनेजर बोलता है कि यदि मैं ये लेटर ओल्ड लेडी के लिए लिखूं तो क्यों लिखूं, और हम क्या उसे वापस जेल में नहीं भेजने वाले हैं, हम उसको मदद क्यों करेंगे। तो सीईओ बोलता है कि उसको तुम बस लेटर लिखो और उसको ये इंश्योरेंस दिलाओ कि उसको अब जेल जाने की ज़रूरत नहीं है, और लेकिन उसके साथ में तुम कंडीशंस रखो कि हम उसको एक सैनिटोरियम में रखेंगे, जो सैनिटोरियम मैं चूज़ करूँगा वहाँ वो रहेगी, यानी अब वो जेल नहीं जाएगी लेकिन उस जगह पे जाएगी जहाँ सीईओ चाहता है। तो मैनेजर बोलता है लेकिन वो इस बात के लिए तैयार नहीं होगी, और वो तो सिर्फ यही सोचती है कि और तुम उससे वापस उसको कैद करने की कोशिश करोगे। और तो सीईओ बहुत कॉन्फिडेंस से बोलता है कि नहीं, तुम जाके बात करो और ये कंडीशन रखो, वो अपना माइंड जो है बदलेगी। और तुम उनको ये भी बताना कि उसको जो सर्विसेज चाहिए होंगी मैं उसे सारी सर्विसेज दूंगा, सारी फैसिलिटीज़ दूंगा और एक अच्छा ऑफ़र दूंगा मैं करके, और उसको मेडिकल अटेंशन भी अच्छा मिलेगा और उसका डाइट प्लान भी बहुत अच्छा होगा और मैं उसे सारे इंटरटेनमेंट वगैरह जो भी उसको पसंद है मैं सब उसको अच्छा दूंगा, और उसका फिज़िकल एग्ज़ाम जो है एवरी मंथ होगा उसके हेल्थ का, और उसको visitors once in a week भी मिलने आ सकते हैं, और मैं ये सारी चीज़ें करने की पूरी कोशिश करूँगा, और यदि उसको मेरे पे भरोसा नहीं आता है तो मैं लिखित में भी देने के लिए तैयार हूँ, और मैं उसको जो है एक बहुत ही अच्छी और लंबी उम्र विश करता हूँ। पर उसको एक चीज़ प्रॉमिस करनी पड़ेगी कि वो सेनेटोरियम से कभी भी निकलेगी नहीं। मतलब हमारे जो सीईओ हैं अपनी सेकंड दादी के लिए एक जाल बुन रहे हैं जिसमें वो उसको ऐसी जगह पे भेजना चाहते हैं जहाँ पर वो सीईओ ने जगह चुनी हो और उस जगह का जितना भी कंट्रोल है वो सीईओ के हाथ में हो, और इस तरह उनकी सेकंड दादी को जेल नहीं जाना पड़ेगा, लेकिन एक तरीके से वो कैद रहेंगी, लेकिन सीईओ जहाँ चाहेगा वहाँ कैद रहेंगी। तो आगे बढ़ते हैं और बोलता है कि यदि वो ये बातें नहीं मानती तो उसको वापस जेल भेज दो।
और तभी क्या होता है कि कॉन्ट्रैक्ट तैयार हो जाता है और वो सोचता है कि अब तो उसे तैयार होना ही पड़ेगा। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि हमारे जो ग्रेट ग्रैंड पा हैं वो ड्रीम लैंड में बादलों पे बैठे हैं और अपना मेडिटेशन कर रहे हैं। और इस मेडिटेशन में जितने भी मरे और ज़िंदा लोग हैं जो ड्रीम के थ्रू आए हुए हैं वो भी मेडिटेशन कर रहे हैं। और ये एक आँख खोल के देखता है और सीईओ बोलता है तुम चुप रहना, हमको यहाँ से चलना है। और बोलता है चलो मेरे साथ। तो ये बोलता है कहाँ चले, लेकिन सीईओ कुछ बताता नहीं है। अब सब लोग यहाँ मेडिटेशन कर रहे होते हैं आँख बंद करके, और सीईओ ये बादलों पे बैठ के उड़ के निकल लेते हैं। तो ये पूछता है कि क्या चल रहा है, और तभी सीईओ बताता है कि चलो हम माउंटेन के बिहाइंड में चलते हैं जहाँ पर फेरी व्हील है। पर ये बोलता है लेकिन रूरू ने नहीं कहा था कि हम वहाँ कभी नहीं जा सकते। तो सीईओ बोलता है कि तुमको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, मैं बस एक चीज़ कंफर्म करना चाहता हूँ, इसलिए हम वहाँ जा रहे हैं। तो ये दोनों निकल पड़ते हैं माउंटेन के पीछे, पहाड़ी के पीछे जहाँ पर फेरी व्हील्स है। तभी ही बोलता है लेकिन तुम्हें याद नहीं कि जब भी हम इस प्लेस के बारे में मेंशन करते हैं रूरू बहुत ही अनकंफर्टेबल हो जाता है और वो बार बार रिपीट करता है कि हमको वहाँ पर नहीं जाना चाहिए, और क्या पता वहाँ पर कोई स्ट्रेंज प्लेस हो, कुछ अजीब सी चीज़ हो, इसलिए वो हमें मना करता हो। तो सीईओ बोलता है मुझे पहले से ही पता है कि वहाँ पर क्या है, पर सब कुछ ठीक रहेगा, चलो चलते हैं। अब मैं तुमसे प्रॉमिस करता हूँ कि वहाँ सब सेफ रहेगा, सो कम ऑन। और बोलते हैं हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं है, नहीं तो उन लोगों का मेडिटेशन तीस मिनट में ख़त्म हो जाएगा, तो हमें जल्दी करनी चाहिए। तो दोनों बादलों में बैठते हैं और स्विश करके उड़ते हुए निकल लेते हैं। अब क्या होता है, जहाँ वो पहुँचते हैं वहाँ पर एक केव होती है, गुफा होती है। दोनों उस गुफा को देखते हैं और यही बोलता है कि ये जो गुफा है बड़ी ही ग्लूमी सी है और ये बहुत ही क्रीपी फीलिंग देती है, और ऐसा प्लेस रूरू के किंगडम में कैसे हो सकता है। तो सीईओ बताता है कि अम्यूज़मेंट पार्क जो है उसमें एक हॉन्टेड हाउस भी है, और तुम सोच लो कि ये वही है। और रूरू का जो किंगडम है वो सारे फैंटेसीज और ब्यूटीफुल वर्ल्ड चीज़ों से भरा हुआ है वर्ल्ड की, लेकिन ये जो प्लेस है हो सकता है ये प्लेस वो हो जहाँ पर रूरू के मन में जो नेगेटिव इमोशंस होते हैं ये प्लेस शायद वहाँ के लिए हो, और हो सकता है कि रूरू के अंदर भी कोई डर हो और वो उस डर को इस प्लेस में छुपाता हो। और तभी ये बोलता है कि रूरू के क्या डर और डिसलाइक्स हो सकते हैं। ये तो बहुत ही प्रिटी क्लियर है कि जो एंटायर किंगडम है वो रूरू के माइंड में जो कुछ है उससे सेटअप है। मतलब रूरू कैसे हैप्पी बच्चा है, वो हर चीज़ें सुंदर सुंदर उसने अपने गार्डन में लगाए हैं और वो बहुत ही लाइवली चाइल्ड है करके। और हम लोगों ने उसका किंगडम भी देखा है कि कितना प्लेजेंट है। तो हो सकता है कि ये एक छोटा सा टाइनी एरिया है जहाँ पर वो अपने सारे फियर्स, हेट अपने दिल के छुपाता हो।
तभी ये पूछता है लेकिन रूरू किस बात से डरता होगा और किस बात से उसको हेट भी होगा, क्या हम उसको हेल्प कर सकते हैं इन चीज़ों से बाहर निकलने में। अब देखिए कैसे रूरू इस प्लेस में दिखाया जाता है और ये सारी ये ऐसा इमेजिन कर रहा है। और तभी वो बोलता है कि तुम्हें ऐसा लगता है कि हम उसे यहाँ रख सकते हैं क्या, और हम उसका साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स जो है उसे दूर कर सकते हैं क्या। तो सीईओ बताता है कि सभी की ज़िंदगी में किस सबको किसी न किसी बात का डर होता है और कुछ ऐसी चीज़ें होती है जिसे वो पसंद नहीं करते और वो उनसे कभी भी गेट ओवर नहीं हो पाते, मतलब उनके ऊपर नहीं आ पाते हैं। और जो एडल्ट्स होते हैं उनके मन में भी ऐसी चीज़ें होती है, लेकिन हमारे को पता होता है कि हमें किस चीज़ से डर है या हमें किस चीज़ से हेट है करके। लेकिन इस टाइप के जो इमोशंस होते हैं वो बच्चों के लिए जो होते हैं वो थोड़े से अलग होते हैं, क्योंकि उनको ठीक से नहीं पता होता है कि बेसिकली उन्हें किससे डर लग रहा है। और ये भी हो सकता है कि उसे कोई चीज़ ना पसंद हो और वो उस चीज़ को अवॉइड कर रहा हो करके। तो मुझे श्योर है कि रूरू जो है हमें ये बात बता नहीं पा रहा है करके कि यहाँ पर क्या है, और वो हमसे इस प्लेस के बारे में बात भी नहीं करता है। तो ये बोलता है लेकिन यहाँ पर बहुत डार्क है, अंधेरा है। और तभी सीईओ बोलता है कि ये एक बहुत ही इनविजिबल फियर है जो कि बहुत सिंपल और प्योर है, और ये जो है डार्केस्ट और फियरफुल थिंग्स जो आदमी के दिमाग में होती है उसको प्रेजेंट करती है ये प्लेस। और यदि यहाँ पर कोई बहुत अंदर जाएगा तो उनको वाकई में सफ़र होगा करके। इतने हॉरिफाइंग प्लेस में रहने पे यहाँ से कोई भाग भी नहीं सकता और ये मरने से भी ज़्यादा खतरनाक नाक है। तो यही पूछता है तो हम यहाँ क्यों आए हैं, तो सीईओ बोलता है क्योंकि मैं यहाँ किसी को ट्रैप करना चाहता हूँ, यानी यहाँ वो किसी को रखना चाहता है। तो और मैं चाहता हूँ कि उस इंसान को एंडलेस फियर का एक्सपीरियंस हो, मतलब यदि मान लो हमें किसी चीज़ से डर लगता है और हमें उसी चीज़ के पास छोड़ दिया जाए तो कैसे हमें बहुत ज़्यादा डर लगेगा, वैसे ही सीईओ भी करना चाहता है अपनी स्टेप दादी के साथ। और वो बोलता है कि चाहे वो ज़िंदा रहें या मुर्दा रहें, पर मैं उनको यहाँ पर कैद करना चाहता हूँ और एंड तक सफ़र कराना चाहता हूँ। तो ये बोलता है लेकिन रूरू तो यहाँ नहीं आता, तो हम कैसे उस इंसान को यहाँ पर लाएंगे। और ये तो छोड़ो, रूरू के किंगडम में ऐसे भी कोई आ नहीं सकता, क्योंकि उन्हें तो रूरू को अनकंडीशनली प्यार करना होगा, तभी तो वो उसके किंगडम में आएंगे।
तो ऐसा रिक्वायरमेंट जो है वो कैसे वो इंसान पूरा करेगा जो रूरू को पसंद नहीं करता। और तो सी बोलता है तुम्हें मेरे पे भरोसा करना पड़ेगा। तो तुम नहीं पूछ रहे थे कि मैं यहाँ किसको कैद करना चाहता हूँ, और तुम्हें नहीं लगता कि ये थोड़ा ज़्यादा है? तो यही बोलता है तुम उस इंसान को यहाँ पर कैद करना चाहते हो जिससे तुम ज़्यादा नफ़रत करते हो, और मुझे ऐसा लगता है कि वो कोई अच्छा इंसान भी नहीं होगा, तो तुम ये कर सकते हो, और मुझे पता चल ही जाएगा जब तुम उसे यहाँ लेके आओगे। तो अगर मैं तुम पे ट्रस्ट नहीं करूँगा तो किस पे ट्रस्ट करूँगा करके। और तभी ना सीईओ एकदम से वो हो जाता है, क्या कहते हैं, उसका दिल जो है एकदम पिघल सा जाता है और बोलता है कि ये तुम कितने काइंड हो, थैंक यू, ऐसा करके वो उसको गले लगा लेता है और बहुत खुश होता है। और ये बोलता है कि तुम्हें मुझे थैंक यू कहने की ज़रूरत नहीं है, ये क्लियरली एक डिस्ट्रैक्शन है और यदि कोई तुम्हें हर्ट करता है तो तुम्हें उसके साथ फाइट बैक करने की ज़रूरत है। और वैसे भी अब यू तुम्हारे जो है तुम्हारी अपनी एक फैमिली और तुम्हारा एक बॉटम लाइन भी है और यही एक मैटर करता है, और मैं जो हूँ तुम्हारे साथ हमेशा रहूँगा, ऐसा करके दोनों एक दूसरे को गले लगाते हैं। सीईओ भी बहुत खुश हो रहा होता है और यी को थैंक यू कहता है गले लगाते हुए।
अब ये पूछता है कि तो हम उस ओल्ड लेडी को यहाँ कैसे लेके आएंगे, और तुमने तो देखा है कि वहाँ क्या हुआ है, और वहाँ पर हम बहुत ही डीप केव के केव के अंदर नहीं जा सकते क्योंकि वहाँ पर एक बैरियर सा है, चाहे कितनी भी कोशिश कर ले। ये लोग जाने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन वो जो बैरियर है इन दोनों को वापस फेंक देता है बाहर की तरफ। और जैसे ही हम उसके पास में जाते हैं हम लोग दूर हो जाते हैं। तो सीईओ बोलता है कि परहैप्स रूरू जो है हमको बहुत प्यार करता है और उसको डर है कि हम लोगों को मतलब कोई हार्म हो जाएगा, तो उसने हमारे पास एक प्रोटेक्टिव कवर बना रखा है करके, एंड हम उसके आगे नहीं जा सकते। तो ये बोलता है मैं समझ गया। तो जब तक रूरू किसी को हेट करेगा तभी वो किसी को उस केव में ट्रैप कर सकता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि हम रूरू को किसी को भी हेट करने के लिए वो नहीं कर सकते, फोर्स नहीं कर सकते हैं करके, और हमें ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि पुरानी जनरेशन की हेट हम रूरू के ऊपर कैसे थोप सकते हैं करके। और रूरू जो है वैसे भी, भी बहुत छोटा है और एज ए फादर मुझे नहीं लगता कि मुझे रूरू के जजमेंट को अफेक्ट करना चाहिए और उसे किसी को हेट करने के लिए फोर्स करना चाहिए। तो वो जिनियाओ से सॉरी बोलता है और बोलता है कि ये बहुत ही अनफेयर होगा यदि हम ऐसा करेंगे तो, और हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। तो सीईओ बोलता है हाँ तुम सही कह रहे हो, यदि तुमने जैसा कहा है यदि वैसा ही है तो मैं भी ऐसा नहीं चाहूँगा कि ऐसा हो करके। आफ्टर ऑल हम दोनों ही रूरू को बहुत प्यार करते हैं और हमें अब बहुत ही ज़्यादा बेस्ट करना चाहिए रूरू की, रूरू की हैप्पीनेस को प्रोटेक्ट करने के लिए और उसके इनोसेंस को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो ये पूछता है तो फिर इस स्थिति में हम क्या करें, और क्या तुम अपनी स्टेप ग्रैंड मदर को पीसफुली रहने दोगे, और यदि तुम ऐसा करोगे तो तुम अपने फादर का कभी भी बदला नहीं ले सकोगे। अब ये बात सर के सीईओ बहुत खुश होता है और बोलता है अरे तुम ये बात जानते थे कि तुम कितने स्मार्ट हो, मुझे कि तुम मैं अपनी ग्रैंड मदर को, स्टेप ग्रैंड मदर को यहाँ कैद करना चाहता हूँ करके। तो ये बोलता है मुझे तो गेस करने की भी ज़रूरत नहीं थी, तुम मेरे से कुछ भी नहीं छुपा सकते हो करके। तो सीईओ बताता है कि मैं सोच रहा हूँ कि आ, हम जैसे रूरू के किंगडम में एंटर करते हैं उसका डिफरेंट ही कुछ होगा उसके हॉन्टेड केव में एंटर करना। हम लोग रूरू को बहुत प्यार करते हैं इसलिए हम उसके किंगडम में आते हैं। मीनवाइल हम उसके डीप केव के अंदर नहीं जा सकते हैं। तो क्या होगा यदि फीलिंग ऑफ लव रिप्लेस्ड हो जाए डिस्गस्ट से और हेट्रेड से। आ, तो सीईओ बताता है कि तो फिर तो हम कभी भी किंगडम के अंदर एंटर नहीं कर पाएंगे। और ये बोलता है कि ऐसे तो फिर हम हॉन्टेड हाउस में भी एंटर नहीं कर पाएंगे। तो सीईओ बोलता है राइट, मेरा केस जो है सही है, दोनों जगहों पे एंटर करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसीज़ है और रूल्स है। रूरू एक स्पेशल चाइल्ड है और वो बहुत ही सेंसिटिव है और उसको दूसरों के फीलिंग समझ में आते हैं, उसे पता चल जाएगा कि कौन उसको पसंद करता है और कौन उसे डिसलाइक करता है। जब ग्रैंड मदर को ये पता चल रहा था कि दादा ने सारा का सारा प्रॉपर्टी रूरू के नाम पे कर दिया था, तो मुझे प्रिटी श्योर है कि वो ओल्ड लेडी बहुत ही अनविलिंग होगी रूरू को ये को ऐसे एक्सेप्ट करने के लिए। उसने हमेशा मेरे फादर को हेट किया है, मुझे भी हेट किया है, तो वहाँ पर कोई रीज़न नहीं है कि वो मेरे बच्चे को भी हेट नहीं करेगी और क्या है वो रूरू को कभी भी प्यार नहीं करेगी। तो ये बोलता है यदि तुम इस तरीके से देखो तो तुम्हारी बात में सेंस तो है, पर मुझे एक दूसरी प्रॉब्लम भी दिखाई दे रही है। यदि वो रूरू को हेट करती है तो हम उसको रूरू के ड्रीम्स में वेकअप कैसे करेंगे। I can't expose Ruru के रूरू को हम उस लेडी के जो है मिलिशियस एंड जो उसके जो बुरे विचार हैं उसके उस पर एक्सपोज नहीं कर सकते हैं, तो हम उसको यहाँ कैसे लेके आएंगे। तो सीईओ बोलता है मैं ये तुम्हें बाद में बात में बताऊंगा, अभी ग्रैंड ग्रेट ग्रैंडफादर का जो मेडिटेशन वगैरह सब खत्म होने जा रहा है तो हमें वापस जाना चाहिए। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि ग्रेट ग्रैंडपा और पूरी फैमिली जो है क्लाउड्स के अंदर ड्रीम लैंड में मेडिटेशन कर रही है। उनका मेडिटेशन ख़त्म हो गया है और ग्रेट ग्रैंडपा बोलते हैं कि आज का कल्टीवेशन जो है ख़त्म हो गया तो तुम लोग जा सकते हो। तभी ग्रेट ग्रैंडपा की जो वाइफ है वो आती है, बोलती है कि क्यों ना हम फ्रीज डांस वाला गेम खेलें, लेट्स मूव और डांस करें, लेट्स मूव टू बीट और डांस करो। तो ये लोग सब डांस भी करने लगते हैं। तभी जो जिनयाओ के दादा हैं वो बोलते हैं कि हमको जो है काम पे भी जाना है, और वो अपने बेटे से बोलते हैं कि चलो काम पे चलते हैं, तो हमारा को प्रोजेक्ट का काम जल्दी करना है और डेडलाइन भी कल की है, तो हम चलते हैं। तो सीईओ के फादर बोलते हैं ठीक है चलते हैं। तभी सीईओ आवाज़ लगाते हैं अपने फादर को, उसके फादर मुड़ के देखते हैं और सीईओ बोलता है कि डैड मुझे आपसे किसी बारे में बात करनी है। तो सीईओ के फादर वो सोचते हैं कि इसको मुझसे क्या बात करनी है, फिर भी बोलते हैं ठीक है चलो चलते हैं बात करते हैं। उन्हें लगता है कि सीईओ कुछ नया टास्क देने वाला है। अब क्या होता है, ये और सीईओ और सीईओ के पेरेंट्स दोनों क्लाउड पे आमने सामने बैठते हैं और, और बात करते हैं। उन, उन सीईओ के पेरेंट्स पूछते हैं कि तुम्हें क्या बात करनी है जिनयाओ। तो जिनयाओ बताते हैं कि जब से हम यहाँ पर आप लोग आए हो और हम मिले हैं तब से मैंने आप लोगों से अच्छे से बात भी नहीं की। और तो उनकी माँ बोलती है कि आई एम सॉरी करके, और हमारा हम तुम्हें इग्नोर नहीं करना चाहते थे, पर हमको बिल्कुल पता नहीं है कि हम तुम लोगों को कैसे फेस करें करके। और इतने सालों के से तुम्हारे फादर और मैं जो हैं हम तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को करने में, फुलफ़िल करने में फ़ेल हो चुके हैं, और एज ए पेरेंट हम तुम्हें प्रोटेक्ट भी नहीं कर पाए, और शायद तुमने बहुत ही हार्ड लाइफ जिया होगा, ऐसा करके उसकी माँ उससे माफ़ी मांगती है। तभी सीईओ के फादर बोलते हैं कि आई एम सॉरी, हम तुम्हारे चाइल्डहुड में, हम तुम्हारे चाइल्डहुड में जो है तुम्हारा पार्ट नहीं बन सके करके, और लेकिन तुम्हें देख के यहाँ पर अच्छा लग रहा है और तुम बहुत ही आउटस्टैंडिंग भी हो गए हैं, और मुझे नहीं पता कि मैं तुम्हारे चाइल्डहुड का कैसे मेकअप करूँ करके, और मैं बस यही ट्राई कर सकता हूँ कि मैं तुम्हें कंपनी के काम में जितनी मदद हो सके उतनी मदद करूँ, और जितना भी मैंने तुम्हें समय तुम्हारे बचपन में नहीं दिया मेरे मर जाने की वजह से, वो मैं यहाँ पर फुलफ़िल करूँ करके।
तो ये बोलता है कि लेकिन ये आपका फॉल्ट नहीं था, तो आप अपोलॉजी मत करो और आप नहीं है वो जिसको अपोलॉजी करना चाहिए। तो सीईओ बोलता है हाँ ये सही कह रहा है और ये आपका फॉल्ट नहीं था, तो आपको गिल्टी फील करने की ज़रूरत नहीं है और ये मैटर जो है ये इसके लिए आप अपने आप को ब्लेम मत करो और मैं जो हूँ बहुत हैप्पी हूँ आप लोगों को साथ में देख के। सीईओ बहुत खुश होता है और बोलता है कि मैं सच में बहुत हैप्पी हूँ कि अब हम सब लोग मिल गए हैं। तो माँ बाप बड़े खुश होते हैं और बोलते हैं जिन आओ जिन आओ। अब क्या होता है कि सीईओ बताता है लेकिन अभी भी एक चीज़ है जो मुझे बहुत बॉदर कर रही है और मैं उसे let it go नहीं कर सकता हूँ। तो वो ये है कि डैड का मर्डरर जो है मैंने उसे अभी तक पनिशमेंट नहीं दिया है। तो क्या डैड आप अपने मर्डरर्स मर्डरर से हेट करते हो क्या, मतलब इनकी जो स्टेप दादी है उनसे हेट करते हैं क्या? तो इनके पापा बताते हैं कि ऐसा इम्पॉसिबल है ये कहना कि वो उसे कम्प्लीटली हेट कर करते नहीं और उन्होंने let it go कर दिया है। तो वो बताते हैं कि जब मेरी डेथ हुई तो इसका इफ़ेक्ट तुम्हारी मदर पे भी पड़ा और जब उन्हें पता चला कि मैं मर गया हूँ उस टाइम पे वो प्रेग्नेंट थी और फिर वो डिप्रेस हो गई और फिर इस वजह से तुम्हारा बॉर्न होना भी बहुत मुश्किल हो गया था और उसने बहुत ही स्ट्रगल किया और आ, किसी तरह वो अपनी प्रेगनेंसी से बाहर निकली, लेकिन वो बहुत एग्जॉस्ट हो गई थी और बहुत वीक थी और बहुत डिप्रेस थी और फिर उसके बाद उसने मुझे ज्वाइन कर लिया करके। अब दिखाते हैं कि सीईओ कैसे छोटा बच्चा है और कैसे अकेला रह गया था करके वर्ल्ड में। अब उसकी माँ रोती है और बोलती है कि हम लोग कैसे उस औरत को हेट नहीं कर सकते हैं। जब तुम्हारी मदर भी मर गई थी तो मैंने तुम्हारे ग्रैंडफादर को भी बहुत हेट किया था क्योंकि उस टाइम पे उन्होंने कुछ किया नहीं था, लेकिन फिर तुम्हारे ग्रैंडफादर तुम्हारे को बहुत प्यार और अपना टाइम तुम पे इन्वेस्ट कर रहे थे और तुम्हारी बहुत केयर कर रहे थे करके ये चीज़ हम लोग ऊपर से देखते थे और तुम बहुत ही रिमार्केबल और आउटस्टैंडिंग बन गए करके।
अब दूसरा सीन आता है जहाँ पर दादी जी मतलब इनकी स्टेप ग्रैंड मदर जो है हॉस्पिटल में है और बोल रही है नहीं नहीं मैं नहीं जाऊंगी करके। जो सीईओ है वो मेरे लिए और ज़्यादा ट्रबल बनाने की कोशिश कर रहा है। हाँ, और तभी एक आदमी आता है, वो बोलता है कि हमने सारे कंडीशंस को देखा है जो कि रिटर्न में मेंशन है, तो आप रेस्ट अश्योर रहो मिसेस दूर, हम जानते हैं। तो उतने में ही स्टेप ग्रैंड मदर बोलती है कि मैं जानती हूँ कि तुम लोग क्या करना चाहते हो, तुम लोग मुझे कहीं पे ले जाके बंद कर कर देना चाहते हो, स्लोली स्लोली टॉर्चर करना चाहते हो। क्या तुम ऐसा नहीं करना चाहते हो? मैं ओल्ड हो चुकी हूँ लेकिन मैं अभी भी तुम लोगों के ट्रिक्स को पहचान सकती हूँ करके।
तो बोलती है कि तुम वापस जाओ और सीईओ को बोल दो कि मैं यहाँ से कहीं भी नहीं जाऊँगी अनलेस मैं मर जाऊँ करके। तो ये आदमी बोलता है ठीक है वेरी वेल मिस दू, हम लोग जो है आपका जो कंसर्न है वो मिस्टर फैंग को बता देंगे कि आपका क्या फ़ैसला है। तभी इनकी जो माँ होती है वो बोलती है कि युवान तुम ज़रूर जोक कर रही हो कि तुमने नहीं कहा था कि मुझे जेल जाने की अब ज़रूरत नहीं है और वो लोग मुझे अब कोई सज़ा नहीं देंगे मेरे एज की वजह से और मैं जो हूँ इनोसेंट हूँ करके ऐसा नाटक करने लगती है। तो इनकी छोटी बेटी बोलती है कि मॉम आप भी जानती हो कि आप इनोसेंट हैं कि नहीं, और क्या है कि मैं आपको इस डरा नहीं रही हूँ, मैं बिल्कुल श्योर हूँ जो मैं कह रही हूँ उसके बारे में। यदि आप इस प्रपोज़ल को रेफ्यूज़ करती हो जो आपको ऑफ़र जिनयाओ जिनयाओ ने दिया है, तो आपको वापस ये केस सिनेरियो ओपन होगा और जेल जाना पड़ेगा। तो फिर आप जेल में कैसे हैंडल करोगी और क्या आपने सोचा है कि <clears throat> वहाँ जो आपको बुली किया जाता है अब वहाँ पर मैं और यिनली यानी मेरी बड़ी बहन जो है आपको आके हेल्प कर सकेंगे क्या, और यदि ऐसा कुछ होगा तो हम लोग आपको हेल्प नहीं कर सकेंगे। तो जो थिंग्स हैं उसको आप केयरफुली फिर से सोचो और सैनिटोरियम में जाने के बारे में डिसीजन लो, और हम लोगों को वहाँ आपसे मिलने आने के लिए कभी भी अलाउड होगा करके, और हम आपको सारी चीज़ें ला के दे सकते हैं जो आपको ज़रूरत हो करके, और, और इस तरीके से आपको गलत तरीके से नहीं रहना पड़ेगा, आप फिर भी पीसफुली लाइफ जी सकते हो और आप अपनी खुद की नर्स को भी अपने हाथों से ही चूज़ सकते हो, और आपको जो है फ़िज़िकल एग्ज़ाम भी जो है हमेशा मिलता रहेगा और आपके पास सब चीज़ों का कंट्रोल है। तो इनकी बड़ी बहन बोलती है कि हाँ छोटी बहन सही बोल रही है, आपको नर्स भी हायर करके दी जाएगी और किसी चीज़ की चिंता की ज़रूरत नहीं होगी और हम किसी ना किसी को आपको देखने भेजते ही रहेंगे। और मैं इस बार अपनी छोटी बहन के साथ एग्री करती हूँ कि वो जो कह रही है वो सही कह रही है। हाँ, यदि जिनयाओ आपके साथ कुछ करना भी चाहता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग आपके साथ हैं करके, हम आपको कभी भी अकेला नहीं छोड़ेंगे। तो इनकी माँ बोलती है तो क्या तुम दोनों मेरा केयर करोगी क्या, और क्या तुम लोग मुझे मिसट्रीट वहाँ पर नहीं होने दोगी क्या? तो बड़ी बोल, बेटी बोलती है कि मॉम मैं आपसे प्रॉमिस करती हूँ कि एज़ लॉन्ग एज़ आप जेल नहीं जाओगी
मैं किसी को भी आपको परेशान नहीं करने दूँगी। और वहाँ सर्विलेंस कैमरा भी है सिनोटेरि सैनिटोरियम में, तो मैं उसके ऊपर अपनी नज़रें ज़रूर रखूँगी अपने घर से और किसी को भी सिंगल चांस नहीं दूँगी आपको हर्ट करने का। तो माँ छोटी बेटी की तरफ देखती है और बोलती है कि ठीक है, मैं सैनिटोरियम में जाने के लिए तैयार हूँ। अब क्या होता है, दूसरी तरफ दिखाते जहाँ बहुत सारे लोग बैठे होते हैं और वो लोग फैसला सुना रहे होते हैं और ये हमारी स्टेप ग्रैंड मदर जो है वो भी वहाँ पर बैठी होती है और यहाँ पर पूरी की पूरी जिन याओ की फैमिली होती है। और ये जो है बेसिकली सपना है जिसमें दादी जी जो स्टेप दादी हैं वो सपना देख रही है और वो अपने आप को कैसे क्राइम से बचाने की कोशिश कर रही हैं। तो वहाँ पर वो सोचती है कि उसके ऊपर जितने भी चार्जेस लगे गए हैं वो सब फाल्स हैं करके, और वो बोलती है कि मैं बहुत इनोसेंट हूँ करके। और सभी लोग ताली बजाते हैं और बोलते हैं कि हाँ हाँ ये जो है वो इनोसेंट है, उनको बधाई देते हैं और बोलते हैं कि ये फ्रीडम को डिज़र्व करती है और इसको तो फ़ैन ग्रुप की प्रॉपर्टी भी मिलना चाहिए, जिसके लिए इसने इतनी मेहनत करी है वो उसे मिलना चाहिए। अब सीईओ यी और सीईओ के पेरेंट्स ये सपना देख रहे होते हैं। रूरू के किंगडम में वो दूसरों के सपनों को भी देख सकते हैं, वैसे ही वो इस बार स्टेप दादी का सपना देख रहे हैं। तो सीईओ बोलता है ये तो ड्रीम है और वो ड्रीम में भी ऐसा बिलीव कर रही है कि उसने कोई गलती नहीं की है। और तभी बोलता है कि अभी भी वो फैंग ग्रुप के प्रॉपर्टी के बारे में सोच रही है। तो सीईओ के फादर बोलते हैं और कि इसको अपने लाइफ का कोई भी रिस्पेक्ट नहीं है और शायद इसकी आँखों में मैं भी कोई चींटी के से चींटी के बराबर ही एक इंसान होऊँगा, चींटी से कम होऊँगा, तभी उसने मेरे साथ ऐसा किया। और अब वो है जो है उसका जो गिल्ट है वो उसको चैन से ड्रीम्स में सोने नहीं देता है और शायद वो ऐसा सब इमेजिन करती है जिसकी वजह से वो आगे अपने लाइफ को काट सके बिना गिल्ट के। तो सीईओ की माँ बोलती है कि जो बुरे लोग होते हैं उनको कभी भी गिल्टी फील नहीं होता है और वो अपने आप को हमेशा कोई ना कोई एक्सक्यूज़ दे के बचाने की कोशिश करते हैं। और तभी सीईओ बोलता है कि वो जो है किसी भी घोस्ट पे भरोसा नहीं करती है तो उसे कोई भी गिल्टी फील नहीं होगा और इसीलिए वो बहुत ही ज़्यादा ज़िद्दी है करके।
और यदि हम उसकी ड्रीम्स के अंदर घुस जाएं इस टाइम पे तो उसका जो स्ट्रांग माइंड है उससे हम वो डरेगी नहीं, क्योंकि उसको घोस्ट के ऊपर भरोसा नहीं है और हमारे से वो अफ्रेड नहीं है, तो हमको क्या है उसको दूसरे तरीके से उसकी ड्रीम्स में घुसना होगा और हम जो है उसको ये चीज़ों को रिज़ॉल्व नहीं करने दे सकते हैं, और नहीं तो हम उसे कभी भी यहाँ इस केव में लाके कैद नहीं कर सकेंगे। तो सीईओ के फादर बोलते हैं कि उसने मेरे को मर्डर किया था, मेरा मर्डर कर दिया था, और यदि उसको गिल्टी फील नहीं भी होता है तो भी वहाँ पर कुछ तो है जो उसकी ड्रीम्स में अपीयर होता है। और हमें वही अपॉर्चुनिटी को पकड़ना चाहिए और उसे ड्रैग करके इस केव में लेके आना चाहिए। और तभी वो अपने गार्ड्स को डाउन करेगी करके। तो सीईओ की मदर बोलती है ठीक है तुम लोग जाओ, हम लोगों को विलन को पकड़ना है और हमको वहाँ से उसको निकाल के लेके आना है, और इसके लिए तो यदि मुझे उसको रस्सियों से बांधना भी पड़ेगा तो मैं उसको रस्सियों से बांध दूँगी। हमारे सीईओ की मदर की जो इमेजिनेशन है देखिए वो कैसी है कि वो जो उसकी स्टेप दादी हैं उसको कैसे रस्सियों से बांध बूंद के पोटली बना के उसने केव में फेंक दिया है करके। अब क्या होता है, जज अपना फैसला सुनाने ही वाला होता है। ये सब ड्रीम में चल रहा है इसलिए आप कंफ्यूज मत होना, और ये स्टेप दादी का ड्रीम है। तो ड्रीम में जज बोलता है, जज फैसला सुनाने ही वाला होता है कि यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो करके बस इतना ही बोल पाता है। उतने में एक आवाज़ आती है कि मुझे ऑब्जेक्शन है करके, और ये कोई और नहीं हमारे सी ई ओ के फादर होते हैं और बोलते हैं कि मैं इस टाइप का वर्डिक्ट जो है उसको एक्सेप्ट नहीं करूँगा और ये जो औरत है ये गिल्टी है करके। तो आ, इनकी जो स्टेप दादी है वो पीछे मुड़ के देखती है और बोलती है ये तुम क्या कह रहे हो, क्या तुम मर नहीं गए हो? तो सीईओ के फादर बोलते हैं हाँ तुम सही कह रही हो कि मैं मर चुका हूँ, that's why मैं प्रूव कर सकता हूँ कि तुम गिल्टी हो। और फिर वो अपना रूप बदल लेते हैं और बोलते हैं कि मैं सबको दिखा सकता हूँ कि तुमने क्या किया। तो सीईओ ये की आंखें बंद कर देता है और बोलता है कि तुम मत देखो। तो सी ये पूछता है कि लेकिन उन्होंने ऐसा अपना फेस कैसे बदला? तो सीईओ की मदर बोलती है कि इट्स ईजी, हम अपना वो फॉर्म, फॉर्म में वापस आ सकते हैं जिस फॉर्म में हम मरे थे, और यदि तुम चाहो तो मैं भी तुम्हें दिखा सक-, दिखा सकती हूँ कि मैं कैसे फॉर्म में मरी थी करके। तो सी, सी ओ बोलते हैं नहीं नहीं इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, और ये की आंखें फिर से बंद कर देता है। तो उनकी माँ बोलती है ठीक है फिर किसी को नहीं देखना कि मैं कैसे मरी थी तो फिर मैं नहीं दिखाऊंगी।
अब क्या होता है, सारे जजेस वगैरह जो बैठे होते हैं वो लोग सब बोलते हैं अरे ओ डियर ये तो बहुत ही टेरेबल था, पुअर गाय, कितनी ट्रेजिक मौत मरा है करके। तो फिर जज फैसला सुना देती है कि जो डिफेंडेंट है उसे गिल्टी पाया गया। अब सब लोग बोलते हैं गिल्टी गिल्टी। तो जो दादी जी है, स्टेप दादी जी, वो बोलती है नहीं नहीं, और सब लोग बोलते हैं गिल्टी गिल्टी गिल्टी। तो स्टेप दादी बोलती है नहीं ऐसा नहीं हो सकता करके। और सीईओ के फादर जो हैं दादी जी का हाथ पकड़ते हैं और उनको ड्रैग करने लगते हैं। और जो उनकी स्टेप ग्रैंड मदर है वो अपना हाथ हाथ छुड़ाने की कोशिश करती है और बोलती है कि तुम तो मर गए हो, तुमको यहाँ नहीं आना चाहिए था, तुम जो हो एक्सुरान फैंग नहीं हो, तुम जो हो फेक हो और तुम जो हो रियल नहीं हो, ऐसा करके अपना हाथ छुड़ा लेती है। हाँ, बोलती है कि मुझे जाने दो करके। अब क्या होता है, वो अपने सपने से उठती है और गहरी गहरी सांस लेने लगती है, क्योंकि आखिरकार ये सपना कुछ अच्छा तो नहीं था, किसी मरे आदमी को देखना कि वो उसे खींच के हेल की तरफ ले जा रहा है करके। तो ये एक जो है बुरे सपने से उठती हैं। अब क्या होता है, सपने से तो वो उठ जाती है, लेकिन सीईओ के फादर वापस ड्रीमलैंड में फिका जाते हैं और थोड़े से गिर से जाते हैं और बोलते हैं कि मैं उसे यहाँ लाने में फ़ेल हो गया करके। तभी सीईओ बोलता है कि नहीं, आपने उसे सही तरीके से डरा दिया है, अब वो इतनी डर गई है कि वो अचानक से उठ गई है करके। अब दूसरा सीन आता है जहाँ पर रूरू आता है और बोलता है कि ये तुम किधर हो करके। तो ये बोलता है कि मैं इधर हूँ। अब यहाँ पर दिखाते हैं कि कैसे रूरू और बिग हेड अपने डकी क्लाउड्स पे बैठ के आए हैं और फिर रूरू बोलता है कि ये तुम यहाँ पर क्यों हो, मैं तुमको हर जगह दिख रहा था बहुत लंबे समय से। तो ये बताता है कि हम लोग यहाँ पर सीनरी को एंजॉय करने के लिए आए थे। तो रूरू बोलता है कि रूरू बोलता है कि ठीक है चलो अब मॉर्निंग होने वाला है, हमें वापस जाना चाहिए और हमें उठना भी है। तो ये बोलता है ओ श्योर चलते हैं करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि रात चली होती है और आवाज़ आ रही होती है, आ आ इधर मत आओ, चले जाओ, मुझे अकेला छोड़ दो करके। क्योंकि हमारी स्टेप दादी ने पहले भी ऐसे बुरे सपने देखे थे तो उन्हें ये जो सपने वापस हॉन्ट करने लगते हैं। और क्या कहते हैं, दादी जी जो है स्टेप दादी सीईओ के फादर को बोलते हैं कि तुम अपनी नेक्स्ट लाइफ की तरफ मूव मूव ऑन करो और तुम यहाँ से जाओ करके। और ये लोग सब देख रहे होते हैं कि कैसे मतलब इनके जो फादर हैं वो कैसे ये स्टेप दादी को डरा रहे होते हैं। तो जो सीईओ है वो यी को पॉपकॉर्न खिला रहा होता है और ये बोलता है कि तुम्हारे जो फादर हैं वो बहुत ही अच्छे हैं एक्टिंग करने में, और यदि इसको फिल्म में एक्टिंग किया जाए तो इन्हें तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिलेगा करके। और वो एकदम से इमेजिन करने लगता है कि कैसे लोग बोलेंगे कि अमेजिंग एक्टिंग है और अवार्ड्स देंगे। तो सीईओ बोलता है कि तुमने तो दो दिन पहले की एक्टिंग नहीं देखी, नहीं तो तुम्हें पता चलता कि एक्टिंग कितनी अच्छी है करके। अब क्या होता है सीईओ की मॉम जो है उनके हाथ में चिकन का लेग होता है और वो चिकन लेग खा रही होती हैं और बोलती है कि वेल ये जो परफॉर्मेंस है वो वाकई में बहुत अच्छी है। और I can sense, मैं जो सेंस कर सकती हूँ कि इसमें कितनी इंटेंसिटी है करके। जब वो वापस आएगा एक्टिंग करके, मतलब दादी जी को डरा के वापस यहाँ पर लेके आएगा, तो मैं उसे भी एक ड्रम स्टिक खाने के लिए दे दूँगी। बताइए लोग रिवॉर्ड में कितनी सारी चीज़ें देते हैं, लेकिन इनकी वाइफ उनको चिकन लेग पीस देगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है, सीईओ अपनी माँ की तरफ देखता है कि उसकी माँ कैसे चिकन लेग को खा रही है और बोलता है कि ये तो आखिरी ड्रम स्टिक है तुम्हारे हाथ में, तुम कैसे उस, जब वो वापस आएंगे पिताजी तो उनको एक और एक लेग लेग दोगी, चिकन लेग। अब क्या दिखाते हैं कि जो सीईओ के फादर है अभी भी बहुत कोशिश कर रहे हैं स्टेप दादी को वापस लाने की, तो उन्होंने अपना रूप बदला हुआ है और दादी जो है बहुत स्ट्रगल कर रही है और बोल रही है हेल्प हेल्प। और तभी सीईओ बोलते हैं कि हमें लगता है कि दादी जो जो है वो कोलैप्स हो जाएंगी और इस बार जो है डैड जो है वो, वो उसके उठने से पहले ही उसको ये रूरू के किंगडम वाली केव में घसीट के ले आएंगे करके। अब क्या होता है, सीईओ के डैड स्टेप दादी का हाथ कस के पकड़े होते हैं और दादी बोलती है क्या ये सपना है, तो फिर अपने मन में सोचती है कि हाँ ये ड्रीम है और ये ड्रीम है और मैं जो हूँ एक ड्रीम देख रही हूँ और मैं जो हूँ अपने ड्रीम्स के अंदर पे मरूंगी नहीं, यदि तुम मुझे कैच भी कर लो तो भी मैं मरूंगी नहीं, ये तो सिर्फ एक ड्रीम है और मैं जो हूँ उठ जाऊँगी। तो आ, अपने आप को वो उठाने की कोशिश करती है और तभी सीईओ बोलता है ये उठने वाली है, तुम अब यही तुम्हारा चांस है करके। तो जो सीईओ के फादर होते हैं वो और कस के अपनी सीईओ की सेकंड दादी का हाथ पकड़ते हैं और उनको नीचे की तरफ में खींच लेते हैं। अब जैसे ही नीचे खींचते हैं तो वो रूरू के किंगडम में आ जाती है और ज़मीन पे गिर जाती है और तभी सब लोग खुश होते हैं कि हमने कर दिखाया, हमने कर दिखाया। और सीईओ के फादर बोलते हैं कि ये तो
जो आइडिया था वो काम कर गया और मैं उसे यहाँ ले आया। अब जो स्टेप दादी होती है वो यहाँ सबको देखती है और वो सीईओ को देखती है और बोलती है मैं जानती थी कि ये सब तुम तुम ही करा सकते हो। तो सीईओ बोलता है कि अब तुम जाग गई हो। तो स्टेप दादी को एकदम से ख्याल आता है कि वो तो जागने वाली होती है, तो बोलती है हाँ मैं जाग गई हूँ। और ये जो है एक ड्रीम ही है, उसके अलावा कुछ नहीं है। फिर वो पूछती है कि मैं किधर हूँ, क्या तुमने मुझे किडनैप कर लिया है? तभी स्टेप मदर बोलती है, स्टेप दादी बोलती है कि तुमने मुझे किडनैप किया है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, मुझे पता था कि तुम मुझे सैनिटोरियम में कैद करना चाहते हो करके, तुम जो हो एक बहुत ही ख़राब आदमी हो और तुम आ, आ, मैं तुम्हारे साथ बहुत ही ज़्यादा काइंड थी और मैंने तुम्हें जो है पीसफुल लाइफ जीने दिया और तुमने जो है मुझे यहाँ ट्रैप कर लिया और किडनैप किया। और तभी क्या क्या होता है, कोई बोलता है कि नहीं मैंने तुम्हें किडनैप किया है करके, तो वो पीछे मुड़ के देखती है किसने आवाज़, किसकी आवाज़ आई, और जैसे ही वो पीछे देखती है तो वहाँ पर सीईओ के फादर और सीईओ की मदर दिखाई देती है। तो वो बोलती है कि ये सच नहीं हो सकता, तुम लोग तो मरे हुए थे ना, तो अब तुम लोग यहाँ पर क्यों हो करके। तो सीईओ की मदर बोलती है कि तुम अभी भी ड्रीम कर रही हो, तुम अपने आसपास देखो और क्या ये तुम्हें रियल वर्ल्ड दिखाई देता है। तो ये जो स्टेप दादी होती है बोलती है कि क्या गेम खेल रहे हो तुम मेरे साथ, चिल आओ, क्या तुमने मुझे आ, कोई पॉइज़न दिया है जिससे मुझे हेलुसिनेट हो रहा है करके, और मैं जानती थी कि तुम ही होंगे और मैं तुम्हें एक्सपोज करके रहूँगी। तभी एक चाटा पड़ता है बहुत ज़ोर से, तभी एक चाटा पड़ता है बहुत ज़ोर से स्टेप दादी को, और तभी सीईओ की मदर पूछती है क्या इससे तुम्हें चोट लगी, तुम्हें दर्द हो रहा है करके। और दिस पेन जो है इसका मतलब ये है कि ये इल्यूजन नहीं है और तुम जो हो अब ड्रीम में ही हो। और तभी जो स्टेप दादी होती है वो पागल से हो जाती है और बोलती है ऐसा नहीं हो सकता, तुम तो मरी हुई हो, तुम यहाँ पर नहीं आ सकती। तो सीईओ की मदर बोलती है कि मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं तुम्हें एक दो चांटे और मार सकती हूँ जब तक तुम समझ ना जाओ करके। और वो बोलती है बॉयज़ पीछे जाओ। और फिर क्या कहते हैं वो ग्रैंड मदर को, स्टेप ग्रैंड मदर को तीन चार चांटे और मारती है और रस्सी भी लेके आती है, शायद वो रस्सी से इसे बांधने वाली है। तभी ये जो स्टेप दादी होती है बोलती है ये सच नहीं हो सकता, ये सच नहीं हो सकता। और तभी सीईओ हंसता है और बोलता है चलो डैड हम लोगों को यहाँ से चलना चाहिए, यहाँ से मॉम को टेक ओवर करने दो, मॉम क्या कर रही है देखते हैं। अब क्या होता है सीईओ के फादर एकदम से स्टन हो जाते हैं और बोलते हैं हनी, और जो स्टेप दादी होती है बोलती है मुझे जाने दो।
और तभी सीईओ की मम्मी बोलती है कि तुम लोग, तुम जो हो बुढ़ी औरत बहुत ही ज़्यादा नॉइज़ी हो, तुम अपना मुंह बंद रखो करके। अब क्या होता है, सीईओ के फादर देखते हैं और बोलते हैं कि तुम्हारी मदर जो है वो आज अपने आप में नहीं लग रही है, मैंने उसे पहले कभी इस तरीके से देखा नहीं है। तो यही बोलता है कि कोई बात नहीं, थोड़ी देर में वो शायद नॉर्मल हो जाएंगी करके। और तभी ना सीईओ की मदर रस्सी से ना उस बुढ़िया को बांध देती है और बोलती है अब चिल्लाओ तुम, और अब तो तुम्हें कोई बचा नहीं सकता, और यहाँ पर कोई रूल्स और रेस्ट्रिक्शन नहीं है ड्रीम लैंड में, मैं जो चाहूँ वो कर सकती हूँ करके। और तभी पीछे से आवाज़ आती है कि अरे मुझे तो चोट लग रही है, तुम विकेट वुमेन हो करके, मुझे जाने दो। और ये तीनों आदमी जो है वहाँ से आगे बढ़ जाते हैं। और तभी वो बोलते हैं कि तुम मुझे यहाँ पर कैसे रेसिस्ट करके रख सकती हो करके, और इस मूवमेंट का तो हम बहुत लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे। जब ये बुढ़िया ऐसे बड़बड़ा रही होती है तो सीईओ की माँ इस स्टेप दादी को चांटे पे चांटे लगाई जा रही होती है और बोलती है कि तुम को लगता है कि तुम मुझे मार सकती हो, अपने ड्रीम्स में सोचना कि तुम मुझे मार सकती हो। तो सीईओ के फादर अपने बेटे को देखते हुए बोलते हैं जिन याओ आर you sure कि तुम्हारी मदर जो है वो वापस वैसी ही हो जाएगी जैसे वो पहले थी। तो सीईओ बोलता है वेल मुझे पूरी तरीके से श्योरिटी नहीं है, क्योंकि क्या हो रहा है ना, सीईओ के फादर ने हमेशा अपनी बीवी को एक क्यूट और ओबीडियंट और बहुत ही अच्छी वाइफ के रूप में देखा होता है। कभी सीईओ के फादर ने अपनी वाइफ का ये रूप नहीं देखा होता है कि जब वो किसी की पिटाई करती है तो कितनी ज़्यादा ख़तरनाक हो जाती है। तो ये देख के ज़रा सीईओ के फादर जो हैं बहुत अचंभे में पड़ गए हैं। अब आगे देखते हैं आगे क्या होता है। अब क्या होता है, स्टेप दादी तो बंधी हुई हैं और घुटनों के बल बैठी हुई हैं और बोलती हैं ये इम्पॉसिबल है, ये ट्रू नहीं हो सकता है, और ये तो यदि ड्रीम है तो मैं अभी तक जागी क्यों नहीं हूँ। और फिर वो सोचती है नहीं वेट, मैं तो जागी ही हुई हूँ, पर ये ड्रीम नहीं हो सकता। तो सीईओ की मदर बोलती है कि ओल्ड वुमेन तुम बहुत अनोइंग हो, अभी भी मैं एडमिट करती हूँ कि तुम में अभी भी फाइटिंग स्पिरिट जो है बचा हुआ है, मुझे ऐसा लगता है कि तुम बहुत समय से बहुत ही अच्छा लाइफ स्टाइल जी रही थी। तो ये जो ओल्ड लेडी होती है वो बोलती है कि तुमने ऐसा कैसे किया, और ये ट्रू नहीं हो सकता है कि कोई भी मरा हुआ आदमी मेरे सामने खड़ा हो। तो तुम मुझे बताओ तुम कौन हो और तुम जिनयाओ को क्यों हेल्प कर रही हो और जिनयाओ मुझे क्यों हर्ट करना चाहता है करके। उसने तुम्हें कितने पैसे दिए हैं, मैं उससे तुम्हें ज़्यादा पैसे दूंगी। मेरी जो यंगेस्ट डॉटर है वो फैंग ग्रुप की इंचार्ज है और तुम्हें वो सब मिलेगा जो तुम चाहती हो करके।
और यदि तुम मुझे जाने दोगी तो मैं पुलिस में भी शिकायत नहीं करूँगी और तुम्हें किडनैपिंग के चार्जेस नहीं लगाऊँगी। तभी सीईओ की मदर अपना चेहरा बदल देती है और बोलती है कि तुम्हें लगता है कि मैं एक लिविंग पर्सन हूँ करके, और क्या तुम ऐसा कर सकती हो करके। तो सी सीईओ की जो स्टेप दादी है वो सोचती है क्या वो मर गई है, क्या तुमने मुझे मार दिया है, क्या ये एक आफ्टर लाइफ है क्या। तो सीईओ की मदर जो है वापस अपने ओरिजिनल फॉर्म में आती है और बोलती है कि तुम क्या बड़बड़ा रही हो और तुम बहुत ही लकी हो कि तुम इतनी आसानी से मर नहीं सकती हो, और जो फेट है हमें उसने चांस दिया है तुम्हें ड्रीम्स के द्वारा कैच करने के लिए, तो तुम्हें यहाँ पर अपने जो डेप्ट्स हैं वो रिपे करने पड़ेंगे और तुम अपने गुनाहों का भुगतान किए बिना मर नहीं सकती हो। तो ये बुढ़िया बोलती है कि मैं तुम्हारी बातों पे विश्वास नहीं करती, मैं तुम्हारी बातों पे विश्वास नहीं करती। और वो फिर से बोलती है मैं तुम्हारी बातों पे विश्वास नहीं करती, ये सही नहीं है। तभी सीईओ की मदर बोलती है कि हनी जिनियाओ युन चलो सब लोग चलते हैं, मुझे हाथ दो और लेट्स गो कह के इस बुढ़िया को वो लोग खींचते हैं और बोलते हैं जल्दी करो, इससे पहले कि ये उठ जाए, इसको नर्स आके उठा दे, इससे पहले हमें इस बुढ़िया को ले जाना चाहिए। अब क्या होता है, सीईओ की मदर ने बुढ़िया को अपने एक हाथ से लिफ्ट किया होता है, ये देखता है और एक विसल बजाता है और जो बादल है वो आ जाता है, बादल आ जाता है। अब बुढ़िया जो है बोलती है कि बादल भी यहाँ पर बात कर सकते हैं। तो क्या कहते हैं, सीईओ की मदर बोलती है कि ये जैसा कि मैंने पहले कहा कि ये ड्रीम है, तो तुम जो ना ज़्यादा सेंस बनाने की कोशिश मत करो क्योंकि ड्रीम में तो कुछ भी हो सकता है। तो ये बोलता है चलो इस औरत को बांध देते हैं, और वैसे भी क्लाउड के ऊपर ना कोई भी स्पेस नहीं है इसको रखने का। तो अब जो हमारी सेकंड दादी है, सेकंड स्टेप मदर दादी जो है वो ना क्लाउड के नीचे बंधी हुई हैं और बाकी पूरी फैमिली क्लाउड के ऊपर बैठी हुई है और उसको उड़ा के लेके जाते हैं। और ये क्लाउड जो है तेज़ी से उड़ रहा होता है और जो स्टेप दादी हैं उनकी तो हालत पतली हो रखी होती है। अब उसको ले जाके केव में फेंक देते हैं और बोलते हैं, सी बोलता है कि जिनयाओ क्या ये ठीक होगा, क्या इससे रूरू को तो कोई इफ़ेक्ट नहीं होगा। तो सीईओ की मदर बोलती है राइट कि इसका कोई इम्पैक्ट किसी के ऊपर तो नहीं होगा। तो सीईओ बोलता है कि मैंने रूरू से पूछा था और उसने बोला कि यहाँ पर हम बैड पर्सन को रख सकते हैं और उसने कहा कि किसी पे इफ़ेक्ट भी नहीं होगा। और उन्होंने ये भी कहा कि ये जो जगह है यहाँ पर सब डर्टी चीज़ों को रखा जाता है करके, इसीलिए उसने हम लोगों को इस एरिया से आने के लिए मना किया था और आइसोलेट कर दिया था। और तभी ये की जान में जान आती है और सीईओ बताता है कि ये जो केव है एक इंडिपेंडेंट स्पेस है। रूरू ने ऐसा भी कहा था कि यहाँ से कोई भी बैड पर्सन कभी भी वापस नहीं जा सकता अनलेस वो रूरू को बहुत ज़्यादा प्यार करे। यहाँ से निकलने के लिए उसे रूरू को बहुत प्यार करना पड़ेगा और यदि कोई ऐसा ना कर पाए तो वो यहाँ पर ज़िंदगी भर के लिए ट्रैप्ड होगा। तो एज़ लॉन्ग एज़ ये जो औरत है यहाँ रहेगी और ये जो है एक डर्टी थिंग भी है और ये अपना कभी भी जो रास्ता है वो रूरू के किंगडम से बाहर निकलने का कभी भी नहीं खोज पाएगी, क्योंकि ये कभी भी रूरू को दिल से प्यार नहीं कर पाएगी। तो इन दी एंड दादी जी को यहाँ पर रूरू की केव में जो किंगडम में है वहाँ पर कैद कर दिया गया है। अब दादी जो जी दादी जो है वो यहाँ पर सफ़र करेगी अपनी पूरी ज़िंदगी।
अब क्या होता है, दूसरी तरफ में होता है कि सब लोग कान लगा के कुछ सुन रहे होते हैं। तो दादी माँ जो है वो पूछती है कि क्या आप लोगों को सच में कुछ भी सुनाई नहीं आ रहा है क्या? और ये लोग बहुत कोशिश करते हैं और इनके हाथ में एक टॉय भी होता है और दादी जो है ना टॉय लेके पुटी पुटी ऐसे चिल्ला रही होती है और गेम खेल रही होती है और बोलती है मैं जीत गई, मैं जीत गई, यह है मैं जीत गई। और तभी दादाजी बोलते हैं कि तुमने चीटिंग की है, यू चीटेड, चीटर कहीं की। और तो दादी जो है बोलती थी ही मैं तो जीत गई, दिस इज़ अ कंपटीशन, ये तो कंपटीशन था, तुमको एक स्ट्रेटजी बनानी थी ऑब्स्टिकल्स को टैक्टिक्स से पार करने की। और तभी दादाजी बोलते हैं कि मैंने तुम्हें बहुत दिनों से देखा नहीं है और तुम कहाँ पर गेम खेलने गए हुए थे? सीईओ के फादर और मदर को दादाजी ऐसा पूछते हैं कि कहाँ तुम खेल रहे थे, यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहे थे। तो वो बोलते हैं, दादाजी बोलते हैं मैं जान, मैं सब समझ रहा हूँ, तुमको काम नहीं करना है इसलिए तुम इधर उधर भागते फिर रहे हो करके, और मैंने कितना सारा काम किया गधे की जैसे इतने सालों तक, और मैं सच में बता सकता हूँ कि तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है करके। और तभी दादाजी ना बहुत गुस्सा हो रहे होते हैं अपने बेटे पे। तभी उनका बेटा आके बोलता है डैड ऐसा नहीं है कि मैं कहीं भाग गया था, मैं अब से बहुत ज़्यादा कड़ी मेहनत करूँगा, और बहुत खुश हो रहा होता है और बताता है कि अब तो मैं फुल ऑफ एनर्जी हूँ करके। अब दादाजी बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं कि हाँ कैसे फुल ऑफ एनर्जी है, कुछ दिन पहले तक तो काम करने के नाम पे इसका रोना निकल रहा था और अब एकदम खुश हो रहा है। तभी जो सीईओ की मदर होती है वो बोलती है, दादाजी को डैड बुलाती है और अपने हस्बैंड को हनी बोलती है और बोलती है कि डैड एंड हनी मैं आप लोगों के लिए जाके कुछ टेस्टी स्नैक्स लेके आती हूँ। तो जो उनकी सीईओ की मदर है वो बोलती है आप लोग बस यहाँ रुकिए, मैं अभी आती हूँ। तो सीईओ के फादर तो बड़े खुश हो रहे होते हैं, वो बोलते हैं ओके तुम जाके लेके आओ। लेकिन दादाजी अभी भी कंफ्यूज हो रहे होते हैं कि भाई क्या ही हो गया दोनों को, दोनों बड़े खुश नज़र आ रहे हैं। अभी भी दादाजी को पता नहीं है कि इनकी जो सेकंड वाइफ थी उनको कैसे इन लोगों ने केव के अंदर कैद कर दिया है। अब ये लोग फिर से गेम खेल रहे होते हैं और तभी वो लोग बोलते हैं कि Ruru big head great grandfather आ रहे हैं करके। और तभी वो बोलते हैं कि हम लोगों को उठना भी है, वेकअप करना है जल्दी। तो रूरू बोलता है ओके। तो ग्रेट ग्रैंडफादर जो होते हैं इनके, वो बोलते हैं नहीं मुझे तो अभी वेकअप नहीं करना है करके, हमें तो अभी भी एक राउंड और खेलना है, इससे पहले मैं रूरू के किंगडम से वापस अपनी दुनिया में जाऊँ उससे पहले मैं एक राउंड और खेलना चाहता हूँ। तो ये और सीईओ देखते हैं ये और बेचारे बड़े ही वो हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, क्योंकि इनके जो ग्रेट ग्रैंडफादर हैं वो अपने डिसाइपल्स को फिर से डरा देंगे, क्योंकि जब भी ग्रेट ग्रैंडफादर यहाँ खेलने आते हैं फिर वो नींद में सोए रहते हैं और उठना नहीं मांगते, और इस वजह से उनके डिसाइपल्स को बड़ी चिंता हो जाती है कि आखिरकार इनके मास्टर इतनी देर क्यों सो रहे हैं करके। तभी सीईओ बोलता है <clears throat> कि ग्रेट ग्रैंडफादर आप भूल गए हैं क्या कि आपको कई बार हॉस्पिटल ले जाया गया है करके। अब क्या होता है ना, जब ग्रेट ग्रैंडफादर इतनी देर तक सोते रहते हैं और ऐसे नींद में इतना बड़बड़ाते रहते हैं तो इनके जो डिसाइपल्स हैं, इनके शिष्य, वो बहुत घबरा जाते हैं और सोचते हैं कि इनके मास्टर की तबीयत ख़राब हो रही है। तो वो कई बार इन्हें हॉस्पिटल ले जाने के लिए होते हैं और ले जा ही रहे होते हैं, तब तक में इनके ग्रेट ग्रैंडफादर उठ जाते हैं। तो बेचारे बड़े परेशान होते हैं। अब आधे मन से हमारे जो ग्रेट ग्रैंडफादर है वो बोलते हैं फ़ाइन, यानी कि ठीक है भाई नहीं खेलते, मैं वापस अपनी दुनिया में चला जाता हूँ करके। अब क्या होता है, दूसरे दिन सीईओ को फ़ोन आता है कि आपको कोई देखना चाहता है करके, और ये फ़ोन सीईओ की छोटी आंटी का होता है। और सीईओ की छोटी आंटी बोलती है क्या तुम्हारे पास थोड़ा टाइम है? तो वो बताती है कि किस बारे में है करके। तो सीईओ की छोटी आंटी बोलती है कि मैं किस तरीके से एक्सप्लेन करूँ, और वो बताती है कि जो हमारी मदर हैं, मतलब सीईओ की स्टेप ग्रैंड मदर जिसको हमने कैद किया था, वो एक्चुअली रूरू के ड्रीम में कैद हैं, लेकिन उनका जो बॉडी है वो फिज़िकली तो सिनोटेरियम में ही है। और जब भी वो उठती हैं तो उनकी हालत बहुत ख़राब हो जाती है, और जब भी वो ड्रीम्स में होती हैं तो उनको रूरू की केव में टॉर्चर होता है। तो वो उनकी छोटी आंटी बताती है कि अभी हमारी माँ को जो है बहुत स्ट्रेंज ड्रीम्स आते हैं और वो बहुत ही अनस्टेबल हो गई है।
और फॉर सम रीज़न वो इन तुम्हें ब्लेम करती है एंड वो तुमको फेस टू फेस मिलना चाहती है करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कैसे मोमो और लिंशी एक जगह पर बैठे होते हैं और मोमो सोच रहा होता है कि लिंशी के साथ आजकल क्या चल रहा है, इसका रिएक्शन जो है इतना स्लो क्यों है। और वो लिंशी से पूछता है कि क्या प्रॉब्लम है, तो लिंशी बोलता है कि नथिंग, आजकल मुझे ज़्यादा नींद नहीं मिल रही है इसलिए शायद मैं ऐसा बिहेव कर रहा हूँ करके। तो मोमो सोचता है कि ये भी सही है, यूजुअली तो लिंशी का अटेंशन 99% होता है, पर मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ जानता हूँ करके। तो लिंशी बोलता है मुझे लगता है कि मुझे काम पे जाना चाहिए करके। तो वो उठ के जाने लगता है और मोमो जो है वो सोचता है कि क्या चल रहा है, लगता है कुछ तो हुआ है, आई बेटर, बेटर होगा कि मुझे पता ना चले कि कोई लिटिल फॉक्स इसको रिझाने में लगी हुई है मतलब। अब क्या होता है, दूसरी तरफ दिखाते हैं कि यी और सीईओ, बिग हेड और रूरू ती चारों के चारों बाहर निकलते हैं घूमने के लिए। हमारा बिग हेड प्रैम में होता है, रूरू सीईओ की गोदी में होता है। अब जब ये घूमने जा रहे होते हैं तो सीईओ पूछता है यह कि तुम्हें अचानक शॉपिंग करने आने की क्या ज़रूरत थी करके, और वो भी किसी असिस्टेंट के बिना। तो ये बोलता है कि इसका कोई रीज़न नहीं है, मैं बस वॉक करने आना चाहता था तो मैं आ गया। तो सीईओ बोलता है ओके, तो तुम क्या करना चाहते हो करके। तभी ये को याद आता है कि मोमो ने कैसे एक बार एडवाइस किया था कि यहाँ पर बहुत सारी सिंगल औरतें हैं और जो आदमी भी उनकी एज के हैं करके, और वो लोग जो है अरेंज मैरिज के बारे में ड्रीम करती रहती हैं सीईओ के साथ। तो तुम्हारा जो कैरियर है अब बहुत अच्छा चल रहा है, तो तुमको तुम्हारा रिलेशन सीईओ के साथ में जो है उसको अनाउंस कर देना चाहिए और उसके ऊपर तुम्हें आँखें भी रखनी चाहिए करके। और तभी ये बोलता है ठीक है, तो सबको मैं आज दिखा के ही रहूँगा कि जो सीईओ, सीईओ है जिन याओ वो सिर्फ मेरा है। अब वो ये सोच के आज ये सबको बाहर लेके आता है घुमाने के लिए कि मैं सबको दुनिया को बता दूंगा कि सीईओ जिन याओ सिर्फ उसी का लवर है और किसी का लवर वो हो नहीं सकता है। लेकिन इन सब बातों का कोई भी क्लू जिन याओ को नहीं है कि यी के मन में ऐसी सब बातें चल रही हैं।
अब ये जो है अपने आप को एकदम से तैयार वैयार अच्छे से करके दिख रहा होता है और बोलता है कि लेट्स गो, और मैं आज तुम्हारे लिए एक रिंग खरीदने वाला हूँ। अब यी और रू, रूरू का छोटा भाई बिग हेड आगे आगे और सीईओ और रूरू उसके पीछे पीछे। अब क्या होता है कि दूसरी जगह फ़ोन आता है और ये फ़ोन लिंशी को आता है और लिंशी बोलता है कि एक काम करो तुम लोग सब मीटिंग में पहले जाओ, मैं ये कॉल लेके आता हूँ। तो सब लोग बोलते हैं ओके। और इनमें से एक बोलता है कि मिस्टर लिन, तो मोमो भी पीछे मुड़ के देखता है और सोचता है कि ये किस तरह का लुक दे रहा है लिंशी, और ऐसा क्या हो गया कि लिंशी का मूड जो है एकदम से पोकर फेस हो गया। तो लिंशी का जो ये कॉल आता है वो लिंशी के पिता की तरफ से आता है और लिंशी बोलता है हेलो डैड। तो वहाँ से आवाज़ आती है फ़ोन में से कि तुम भूलना मत कि तुमने किस चीज़ के ऊपर एग्री किया था। तुम्हारा जब ये चाइल्ड्स प्ले ख़त्म हो जाएगा तो नेक्स्ट ईयर तुम्हें वही करना पड़ेगा जो तुमने मुझे प्रॉमिस किया था करके। और, और तुम्हें अपने दिमाग में ये भी रखना पड़ेगा कि जो डील हमारी हुई थी उसी के बारे में तुम सोचो, तो तुम अपना प्रॉमिस ज़रूर रखना करके। और इस बार तुम रेकलेस मत होना किसी भी चीज़ में, जल्दबाजी नहीं करना है करके। और लिंशी अब सोच में डूब जाता है कि अब आगे क्या होगा करके। हम्म, तो ये वाला चैप्टर थोड़ा लंबा होने वाला है। Let's see what is it in it. तो आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर दिखाते हैं कि सी सीईओ और यी एक सोफे पे बैठे हैं, एक शॉप में हैं और एक औरत इनको डिज़ाइंस दिखा रही है। और ये लोग अंगूठी का डिज़ाइन देखते हैं और ये बोलता है ये तो बहुत ही सिंपल है, तो वो दूसरा डिज़ाइन देखते हैं। ऐसे करते करते ना बहुत सारी रिंग्स जो है सीईओ के उंगली में ये पहना देता है और फिर पूछता है कि इनमें से कौन सी अच्छी लग रही है, मैं तुम्हारे लिए ख़रीदता हूँ। इतने सारे रिंग्स देख के रूरू और बिग हेड भी एकदम से चौंक जाते हैं। और ये बड़े उससे बोलता है कि अब तो मैं ब्रोक नहीं हूँ, अब मेरे पास इनफ मनी है तो मैं कोई भी रिंग ख़रीद सकता हूँ। अब हमारी ये का इमेजिनेशन देखिए कि उसके पास कितना पैसा है कि वो एक ऐश और आराम से पैसे उड़ा रहा है और अपने मन में सोचता है कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं इतना जनरस बन जाऊँगा करके। सीईओ अभी भी कंफ्यूज होता है। तो ये पूछता है कि तो तुमने क्या सोचा है, तुम्हें कोई पसंद है? और तभी बोलता है क्या वहाँ और कोई भी रिंग है, मुझे नहीं लगता कि ये सब जिनियाओ को पसंद आया है। तो लड़की बोलती है कि ये जो है हमारे लेटेस्ट डिज़ाइन है इस सीज़न के। यदि आपको ये पसंद नहीं है तो आप हमारे वीआईपी सर्विस में जाके देख सकते हैं करके। पर वो जो है थोड़ा सा टाइम लेंगे और लेगा करके तो ही बड़ा गुस्सा हो जाता है और बोलता है, नहीं नहीं, हमारे पास इतना टाइम नहीं है करके, मुझे तो अभी ही चाहिए, मुझे तो अभी ही चाहिए। तो बच्चे भी बोलने लगे राइट नाउ राइट नाउ करके, लेकिन सीईओ बेचारा अभी भी क्लूलेस है कि क्या चल रहा है। तो सब लोग बात करने लगते हैं कि कितना स्ट्रेंज है, ये लोग अपने आप को सिर से लेके पैर तक कवर करके आए हैं, ऊपर से उन्होंने पहले सब चीज़ों को ट्राई करने के लिए बोला, फिर वो यहाँ पर कोई चीज़ ख़रीदेंगे कि नहीं पता नहीं, और मुझे ऐसा लगता है ये लोग किसी चीज़ को कुक कर रहे हैं, मतलब इनके दिमाग में कोई तो चीज़ चल रही है। दूसरी बोलती है मेरे को भी ऐसे ही लग रहा है, और तुम्हें ऐसा लगता है क्या कि ये लोग चोर हो सकते हैं, मतलब मैंने तो यहाँ पर अभी काम करना चालू किया है लेकिन मैं कुछ कह नहीं सकती, और यदि अभी रॉबरी हो गई तो कंपनी को, को हम लोगों को पे करना पड़ेगा। ये जितना भी सेल्स स्टाफ है ना, ये अपनी गॉसिप्स में लगा हुआ है, इनको कुछ पता नहीं है और ये लोग ऐसे बचकानी बातें कर रहे हैं। तो इनकी दूसरी सेल्स ऑफिसर बोलती है कि ऐसा कुछ नहीं है, तुम लोग ओवर रिएक्ट कर रहे हो, और क्या है, इनको तो मैनेजर ने इनवाइट किया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और हमारा जो ये टॉप थ्री ब्रांड है पूरे वर्ल्ड में ज्वेलरी का, तो ऐसा नहीं है कि कोई भी आ सके यहाँ पर, बहुत लिमिटेड लोग ही आ सकते हैं। पर मुझे एडमिट करना पड़ेगा कि ये लोग, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने कहीं देखे दिखाए से हैं, जैसे कि शायद सेलिब्रिटी हो। तो दूसरी लड़की ना इन्फॉर्मेशन निकालती है, तो सेल्समैन वाली जो लड़की है वो बोलती है तुम कस्टमर की प्राइवेसी ऐसे नहीं चेक कर सकते, ये सही है। तो लड़की बोलती है कि डोंट वरी, ऐसा करने से किसी को भी यहाँ पर पता नहीं चलेगा और कोई नोटिस नहीं कर पाएगा, और मुझे ऐसा लगता है कि ये लोग वाकई में कुछ जाने पहचाने से लग रहे हैं। तो मैंने अपने फ्रेंड को पूछा है कि ये लोग कौन से सेलिब्रिटी हैं, मे बी उनको पता होगा कि ये कौन से सेलिब्रिटी है, और हमको ये सब सिक्योरिटी कैमरा से हाइड करके देखना चाहिए। तभी सीईओ पूछता है, जो इतनी देर से बेचारा कंफ्यूज है कि क्या चल रहा है, वो पूछता है ये से कि भाई तुम आज सडनली मेरे लिए रिंग क्यों बाय कर रहे हो करके। तो ये बताता है बहुत सारे लोगों की नज़र तुम पे है और मैं उन सबको बता देना चाहता हूँ कि तुम सिर्फ मेरे हो, और इसी चीज़ के द्वारा मैं उनको बता पाऊँगा कि वो तुम लोगों पर गिव अप कर देंगे। यानी हमारे ये के दिमाग में ऐसी बातें चल रही है कि दूसरी लड़कियों की नज़र सीईओ पे है और यदि वो सीईओ को रिंग पहना देगा तो दूसरी लड़कियाँ हमारे सीईओ पे नज़र नहीं डालेंगी और कोई उस सीईओ पे अपना हक नहीं जता पाएगी। तो ये बोलता है कि जो आजकल के पीपल हैं वो बहुत ही ईवल और सिनिस्टर दिमाग के होते हैं, तो तुमको जिनयाओ बहुत ही केयरफुल लेने की ज़रूरत है। अभी तो बहुत टफ एंड रफ टफ बन के ये बातें बोल रहा है, लेकिन जो हमारा जिनयाओ है बेचारा वो ब्लश करने लगता है और उसको बहुत ही अच्छा लगने लगता है और वो बच्चों को अपने एकदम गले से लगा लेता है और रूरू को लेकिन अभी भी नहीं समझ में आ रहा होता है कि क्या हो रहा है। इन दी एंड एक रिंग सेलेक्ट होती है जो ये है, नीले रंग का एक डायमंड है गोल्डन रिंग में और ये खूबसूरत दिख रहा है। और तभी सीईओ बोलता है कि थैंक यू, और दूसरे लोग बोलते हैं, पीछे से औरत बोलती है कि हम लोग कोशिश करेंगे कि आप हमारे यहाँ पर फिर से विज़िट करिए करके। अब ये बातें सुन के हमारे यी की नाक बहुत ऊंची हो रही होती है क्योंकि वो बहुत प्राउड फील कर रहा होता है कि बढ़िया रिंग खरीदी है उसने आज सीईओ के लिए। और जो सीईओ है वो रूरू को गोदी में लिए चल रहा होता है और अपने रिंग को देख रहा होता है और मन ही मन काफ़ी खुश हो रहा होता है। अब क्या होता है, दूसरी तरफ दिखाते हैं कि मीटिंग चल रही होती है। मोमो जो है उसका ध्यान सारा का सारा लिंशी पे होता है। मोमो बोल सोचता है कि आज लिंशी कुछ अजीब सा दिख रहा है, पक्का इसको किसी ने अपने आप में लड़की ने रिझाने की कोशिश की होगी और अभी मैं कर्मा जो है इतनी जल्दी आ गया मुझे पता नहीं था। और मैं तो सिर्फ एक छोटा सा ड्रामा कॉज करना चाहता था जिन याओ के और यी के बीच में, लेकिन अब मुझे लगता है कि मुझे लिंशी के लिंशी को कोई मुझसे छीन लेगा, इस चीज़ से मुझे डील करना पड़ेगा करके, और मैं इस चीज़ से किसी भी तरह मुझे बाहर निकलना है। तो वो जाता है और बोलता है लिंशी वेट करो। तो लिंशी मुड़ता है, बोलता है कि सॉरी मैं तुम्हें बताना भूल गया, मैंने झाओ को कहा है कि वो तुम्हें कल बिज़नेस ट्रिप पे कंपनी दे और मुझे कुछ टाइम चाहिए, मैं कुछ टाइम के लिए जा रहा हूँ। अब क्या होता है, सीईओ अपने रिंग को देख रहा होता है और बहुत खुश हो रहा होता है, ब्लश भी कर रहा होता है, हाथ वाथ ऊपर उठा के हिला भी रहा होता है और अपने मैनेजर से पूछता है क्या ये अच्छा दिख रहा है? तो मैनेजर बोलता है हाँ अच्छा दिख रहा है। और क्या आपका हो गया ये दिखाना, पूरे दिन पूरी सवेरे से इसी अंगूठी को देखे पड़े हो, और ये तो दसवीं बार है जब तुमने मुझसे आज पूछा है कि ये कैसा लग रहा है। सीईओ को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मैनेजर कैसे ताने मार रहा है, सीईओ तो अंगूठी देख के बस मन ही मन खुश हुए जा रहा है और बोलता है कि मुझे भी ऐसा लगता है कि ये अंगूठी बहुत अच्छी दिख रही है करके। तो मैनेजर बोलता है ऑफ कोर्स अच्छी दिखेगी, आखिरकार यही ने आपके लिए चूज़ की है। तो सीईओ एकदम पपी आइज़ बना के बोलता है हाँ स्पेशली यही ने मेरे लिए चूज़ की है करके। अब मैनेजर बेचारा फिर परेशान है क्योंकि जो इनका बॉस है बेसिकली वो काम कुछ नहीं करता है और आजकल सिर्फ उसका ध्यान हमारे यी के प्रेम प्रसंग में ही लगा रहता है। अब दरवाजे पे नॉक नॉक होता है और सीईओ बोलता है कम इन। अब एक आदमी आता है टिक टॉक टिक टॉक चल के और फिर वो आके बैठता है और सीईओ बोलता है चलो तुम यहाँ तक पहुँच गए। अब ये आदमी कोई और नहीं हमारा लिंशी है और बोलता है कि मैं सही टाइम पे आ गया। आ, तो सीईओ अपने मैनेजर को बोलता है ठीक है अब तुम जा सकते हो। मैनेजर उसका चला जाता है। अब सीईओ चाय पीता है और उसकी अंगूठी दिखाई देती है। तो लिंशी बोलता है नाइस रिंग और वेरी लग्जीरियस। तो सीईओ बोलता है थैंक यू और he had a good taste, यानी यी का टेस्ट अच्छा है। तो लिंशी बोलता है तुम काफ़ी कॉन्फिडेंट मालूम पड़ रहे हो। तो सीईओ बोलता है हाँ क्योंकि मैं कॉन्फिडेंट हूँ। और बोलता है कि मैं काफ़ी समय से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था, हमें टेक्निकल प्रॉब्लम्स कुछ आई थी क्लाउड वॉक जो प्रोडक्ट है उसको लॉन्च करने में, लेकिन सब सॉर्ट आउट हो गया, यदि तुम नहीं होते तो नहीं होता। और हमारा कोलैबोरेट जो था वो इंटरनेशनल लेबोरेटरी में हुआ और हमें बेस्ट टेक्निकल सपोर्ट मिला। और इंट्रोड्यूस किया तुमने क्लाउड वॉक को और कस्टमर्स भी बहुत सारे आने लगे। तो लिंशी बोलता है मैंने तो सिंपली तुमको उन लोगों से मिलवाया था, लेकिन सारे जो एफर्ट्स और कोलैबोरेशन था वो तुम्ही ने किया है। और तो सीईओ बोलता है हाँ ऐसा तो कोई भी कर सकता था और जिसका पावरफुल बैकग्राउंड होता है सिर्फ वही कर सकते हैं। और उन्होंने हमें एक आ, साल के लिए लैब भी रेंट पे दिया है। तो लिंशी बोलता है चूँकि हम डायरेक्टली बात कर रहे हैं तो मैं उनके बिहाफ में बात करता हूँ, बोलता हूँ कि हमें बहुत सारी चीज़ें इस प्रोजेक्ट में लर्न भी करनी है और कोलैबोरेट भी करनी है। तो सीईओ बोलता है ठीक है मैं तुम्हें सिर्फ थैंक यू ही नहीं बोलूँगा, थैंक यू बोलना बहुत छोटा सा है, बट मैं तुम्हें किसी चीज़ से इंट्रोडक्शन कराऊँगा मेरे बिज़नेस में करके। और तभी वो बोलता है कि एज ए बिजनेसमैन हमको कभी भी कोई भी ट्रेड में ऐसा नहीं करना चाहिए जिसमें हमें लॉस होगा करके। तो लिंशी बोलता है कि ये तो नेचुरल है कि हम लोगों को एक दूसरे के साथ बात करनी पड़ेगी और हम तभी मैं तुमसे एक रिटर्न फेवर मांगने के लिए आया हूँ। और यदि मोमो तुम्हारे जितना थोड़ा भी शार्प होता तो वो मुझे अपने बाजू में एज ए असिस्टेंट इतने साल तक नहीं रखता करके। तो सीईओ बोलता है वेल जो मोमो है वो बहुत स्मार्ट है और वो जो है सबको देखता है और लेकिन तुम्हें नहीं देखता है। आई एम श्योर कि कि वो ऐसा सोचता है कि यदि तुम जितना ही उसके बारे में जानोगे उसे ऐसा लगता है कि वो तुम्हें जितना भी जाने उसे और तुम्हें जानने की इच्छा नहीं होती है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि वो प्रिटेंड करना चाहता है कि वो तुम्हारे बारे में कुछ भी नहीं जानता है। तो लिंशी इस बात को सुनता है और बोलता है let's get down to the business. और वो बताता है कि ग्रेजुएशन के बाद मैंने मोमो की कंपनी में काम करने के लिए एग्री कर दिया था और जो कि मेरे फैमिली बिजनेस के बिल्कुल अलग है करके। और मैंने अपनी फ्रीडम के एक्सचेंज में उन लोगों को एक प्रॉमिस किया था। तो सीईओ बोलता है तो अब तुम्हें रिग्रेट हो रहा है। तो लिंशी बोलता है हाँ बहुत ज़्यादा, क्योंकि मुझे ऐसा लगा था कि मैं अपनी लाइफ को मैं इस बोरिंग लाइफ में थोड़ा स्पाइस करना चाह रहा था और लेकिन मुझे कभी ये नहीं पता था कि जब मैं ऐसे अपनी लाइफ को बिताऊंगा तो उसमें क्या-क्या होगा करके। मतलब जब लिंशी आया था तो उसने अपने घर में एक प्रॉमिस किया था कि वो कुछ समय के लिए जा रहा है, लेकिन फिर आके वो अपना फैमिली बिजनेस संभालेगा। लेकिन इस दौरान मोमो के और उसके रिलेशनशिप के बीच में ये सब कुछ हो गया और ये सब उसे उम्मीद नहीं थी कि कभी होगा करके।
तो लिंशी बोलता है कि मैं तुम पे ट्रस्ट करता हूँ और तुम अच्छे से जानते हो होगे कि मोमो को मेरे बारे में कैसा फील होता है, पर अभी जो मेरी करंट सिचुएशन है मैं मोमो के साथ में अपनी ज़िंदगी नहीं बिता सकता। मतलब लिंशी को भी पता है कि मोमो उसको प्यार करता है और मैं ये भी श्योर हूँ कि मैं अपने फैमिली के कंट्रोल से कभी शायद बाहर नहीं निकल पाऊँगा करके। जैसा कि दिखा रहे हैं एक बुके और दो रिंग्स, यानी कि हमारे लिंशी की शादी कहीं ना कहीं शायद तय हो गई है। तो लिंशी बताता है कि यदि मेरे को अपने पेरेंट्स को देखना है तो सबसे पहले मुझे शादी करनी होगी। और मुझे नहीं लगा था कि ये एक बिग डील होगा उस टाइम पे, तो मैंने बिना हेजिटेशन ही इन लोगों को एग्री कर दिया था। लेकिन अब जब मैं सोचता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपने आप को बहुत सारे थप्पड़ मारूँ। तो सीईओ बोलता है तो ऐसा क्यों नहीं करते कि तुम अपना प्रॉमिस तोड़ दो और सबको सब कुछ बता दो। तो लिंशी बोलता है ये इतना इजी नहीं है और ये सिर्फ मुझे ही अफेक्ट नहीं करेगा और ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने की बात है, और यदि कुछ हो गया, मैंने ऐसा कर दिया तो उन लोगों का टारगेट सबसे पहले बॉर्न बॉर्न स्टार एजेंसी होगा। और जो ये बॉर्न स्टार है, ये रॉयल एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री, ये मोमो की ना बहुत कड़ी मेहनत की कमाई है, उसने बहुत मेहनत से इस इंडस्ट्री को खड़ा किया है। अब सीईओ भी सोच में पड़ जाता है, लिंशी भी सोच में होता है और बोलता है कि मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। अब क्या होता है, दिखाते हैं हमारा मोमो जो है दूरबीन लेके खड़ा है और दूरबीन में वो देखता है लिंशी को और बोलता है मुझे पता था कि ये कुछ तो मेरे से छिपा रहा है और ये जो है रात के दस बजे तक काम करता है और अभी ये है कि बिज़नेस ट्रिप पे जाने के लिए मना कर रहा है और पाँच बजे से पहले ही ये ला, लास्ट टू डेज़ में कहीं जा चुका है, तो कुछ तो गड़बड़ है। और वो पीछे मुड़ के देखता है और ही को पूछता है कि तुम्हें क्या लगता है कि क्या गड़बड़ है। अब ये बेचारा दोनों बच्चों के साथ गाड़ी में बैठा हुआ है और वो सोचता है अपने मन के अंदर कि मैं कौन हूँ और कहाँ हूँ और मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ। अब क्या होता है, रू रू अपने छोटे भाई को खाना खिलाता है और वो बेचारा इस इनके साथ वॉक कर रहा होता है ये, तभी गाड़ी आती है और रुकती है और मोमो बोलता है गेट इन करके। अब क्या होता है, ये लोग गाड़ी में बैठ जाते हैं आ, और और तभी मोमो बोलता है कि एक टाइम आ गया है कि जब हम बॉयज़ को घर ले जाएं, लेकिन जल्दी जाने की क्या ज़रूरत है और तुम्हें क्यूरियसिटी नहीं हो रही है कि लिंशी के साथ क्या हो रहा है। तो ये अपने मन में सोचता है कि मुझे बिल्कुल भी क्यूरियसिटी नहीं हो रही है। और दिखाते हैं कि लिंशी एक गाड़ी में अंदर जा रहा है और तभी वो बोलता है हम इनको फॉलो करते हैं और देखते हैं कि ये लोग कहाँ जा रहे हैं और कौन सी फॉक्स है जो इस जिससे ये मिलने जा रहा है। तो ये बोलता है कि मुझे ऐसा लगता है कि बॉयज़ को जो है हाँ भूख लगी होगी, क्यों ना तुम वैंग या झाओ को अपने साथ ले जाओ और मैं घर जाके अपने बच्चों को मुझे डिनर भी कराना है और मुझे स्क्रिप्ट भी पढ़नी है। तो मुँह पीछे मुड़ के देखता है और बोलता है कि अरे ऐसी बातों पे कैसे मैं किसी और को ऊपर ट्रस्ट कर सकता हूँ, मैं सिर्फ तुम ही पे ट्रस्ट कर सकता हूँ करके। और नहीं तो कल सवेरे ये जो न्यूज़ है वो वायरल हो जाएगी और इधर उधर पेपर में आ जाएगी। तो बेचारा ये जब कुछ बोलता नहीं, लेकिन अपने मन में सोचता है कि जो तुम गलत सोच रहे हो, तुम और सही नहीं सोच रहे हो, क्योंकि तुम मेरे साथ यदि जाओगे तो न्यूज़ का वायरल होना ज़्यादा रिस्की है करके। और यदि तुम्हें ट्रुथ जानना है तो तुम उसी से क्यों नहीं पूछ लेते, और इस तरीके से उसके पीछे करने से तो ऐसा लगेगा कि हम किसी को स्टॉक कर रहे हैं करके। तो मोमो बताता है कि यदि वो मुझे कुछ नहीं बताना चाहता है तो वो मुझे कभी भी नहीं बताएगा, और मुझे ऐसा लगता है कि वो ऊपर से तो नॉर्मली एक्ट कर रहा है लेकिन अंदर से नॉर्मल नहीं है। और मैं बता सकता हूँ कि वो डेलिबरेटली मुझे अवॉइड कर रहा है कुछ पिछले दिनों से। मेरे को ना शार्प इंस्टीट्यूशन हो रहा है कि वो मुझे सच्चाई नहीं बता रहा है, और जब तक मैं जान नहीं लूँगा तब तक मुझे नींद नहीं आएगी, और जब तक मैं नहीं सोऊंगा तब तक तुम भी नहीं सो पाओगे। तो ये बोलता है ठीक है ठीक है मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ। अब ना दोनों ऐसे गाड़ी में बैठे होते हैं और ये को लगता है कि उसके आगे जो कार है वो फॉर सम रीज़न उस कार को पहचान सकता है, क्योंकि ये कार किसी और की नहीं जिन याओ की है। और उसकी फिर दिमाग की बत्तियाँ जो हैं एकदम जल जाती है कि यहाँ पर जिन याओ की कार क्यों है करके, और लिंशी और जिन याओ के बीच में क्या चल रहा है। और तभी एक आदमी आता है और दरवाज़ा खोलता है, बोलता है सर क्या मैं आपकी कीज़ को ले जाऊँ? तो जिन याओ कीज़ देता है, बोलता है ठीक है, और थैंक यू भी बोलता है। अब दिखाते हैं कि कैसे लिंशी और सीईओ जो है यहाँ पर है और उनका एक प्राइवेट रूम का टिकट भी है करके। और तभी ये देख के ना मोमो ये से पूछता है कि एक्सप्लेन करो मुझे ये दोनों एक साथ क्यों हैं। तो ये बोलता मुझे कोई आइडिया नहीं है। और तो मुँह बोलता है मुझे देखना पड़ेगा कि ये दो लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पर। तो ये बोलता है अरे रुको ऐसे हम नहीं जा सकते। अब क्या होता है उतनी देर में एक और एक कार आती है और उसमें से मिस्टर ही बाहर आते हैं और सीईओ बोलता है गुड इवनिंग मिस्टर ही। और तभी लिंशी भी बोलता है कि बहुत ऑनर की बात है कि मैं आपसे मिल रहा हूँ, मेरा नाम लिंशी है करके, और थैंक यू आप इस इवनिंग हमको ज्वाइन कर सकेंगे। और एक दूसरे को ग्रीटिंग करते हैं और बोलते हैं कि चलो अंदर चलते हैं। अब मोमो ये चीज़ फिर से देखता है और बोलता है कि एक्सप्लेन करो ये मुझे ये, तो लिंशी जो है तुम्हारे ग्रैंडफादर से क्यों मिल रहा है। अब ये और कंफ्यूज हो जाता है और बोलता है कि मुझे ऑनेस्टली कोई आइडिया नहीं है करके।
अब ना मुँह पीछा करने ही वाला होता है कि ये उसको पीछे से खींचता हुआ बोलता है कि एक सेकंड रुको। और अब मुँह बोलता है कि अब क्या प्रॉब्लम है, तभी ही बोलता है कि उधर देखो वहाँ पर वाई वाई भी आ रही है, लिंग वाई। और तभी एक लड़का बोलता है कि मुझे अपने साथ अंदर जाने दो करके, तो लिंग वाई बोलती है नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं अंदर अकेले ही जाऊंगी, मेरे ग्रैंडफादर और डैड भी हैं और मैं उन्हीं के साथ रहूँगी। तो लड़का बोलता है कि तुम फिर मुझे ना डिनर विनर फिनिश करने के बाद कॉल कर लेना, मैं नीचे पार्किंग में ही खड़ा हूँ, मैं तुम्हें घर ले जाऊँगा। तो लिंग वाई जो होती है ओके बोलती है। अब क्या होता है, मोमो और ये दोनों बच्चों को लेके कार से उतरते हैं और मोमो बोलता है कि ये कैसे एक कोइंसिडेंट हो सकता है, मैं तुम्हारे पूरे फैमिली के लोगों को यहाँ पर होटल के सामने देख रहा हूँ और ये सब तुम्हारे फैमिली के मेंबर्स हैं, तो तुमको वाकई में कुछ तो पता होगा, तो मुझे बताओ कि क्या हो रहा है। तो ये बोलता है मुझे सच में नहीं पता है। अब क्या होता है, सब लोग ना मीटिंग में बैठ जाते हैं, यी की फै-, यी के फैमिली, ही फैमिली, सी और लिंशी। और दादाजी जो है वो बोलते हैं कि ये जो प्लेस है काफ़ी अच्छी है और तुमने एक अच्छी प्लेस चुनी है और मैं तुम्हें किसी इस तरह कंसिडर करता हूँ। और तभी लिंशी बोलता है कि आई एम हैप्पी सर कि आपको ये पसंद आया और आप थोड़ा सा चाय पीजिए। तो क्या कहते हैं, दादाजी बोलते हैं कि तुम इस फैमिली अच्छी बिजनेस फैमिली से बिलोंग करते हो, तो तुम यहाँ पर क्यों आए हो और क्या हुआ है और तुमको क्या उन लोगों ने मेरे से भीख मांगने के लिए भेजा है क्या करके। तो लिंशी जो है वो हंसता बोलता है कि मैं बस यहाँ पर अपनी फैमिली के कुछ असाइनमेंट्स को अकम्प्लिश करने आया था। और तभी दादाजी बोलते हैं इस तरह मत हंसो क्योंकि तुम बहुत ही ग्रॉस दिख रहे हो, तुम्हारी फैमिली जो है ना सब ऐसे ही फेक स्माइल हंसती रहती है। अब क्या होता है, लिंशी बोलता है कि आ, मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ कि मैं अपने वर्ड्स पे दोबारा पीछे नहीं जाऊँगा और ऐसा कुछ भी दोबारा नहीं होगा, बस मैं एक बिज़नेस करने की आपके साथ मतलब ये जो डील करने आया हूँ उसके लिए मुझे अपॉर्चुनिटी चाहिए। तो दादाजी बोलते हैं ठीक है ऑल राइट, मैं जो हूँ पीपल को जज करने में बहुत अच्छा होता हूँ और मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, तुम दूसरे नॉर्थ लोगों से अलग करके। और अपने मन में ना बहुत खुश हो रहे होते हैं मिस्टर ही कि कितना लकी हूँ मैं, मेरे को एक और एक वर्कर अच्छा हाई क्वालिटी वाला मिल गया है करके, और अब तो मेरे पास बहुत ही ज़्यादा पैसा ही पैसा होगा करके अपने मन में सोच कर खुश हो रहे होते हैं। और ये और मोमो कान लगा के सुन रहे होते हैं बाहर। तो मोमो पूछता है कि वो लोग क्या बात कर रहे हैं, क्या तुम उनको सुन सकते हो? और, और तभी बोलता है कि मुझे ऐसा लगता है कि वो कुछ अर्थवर्म्स के बारे में बात कर रहे हैं। तो मोमो बोलता है हाँ ये क्या कह रहे हो, कोई कीड़े के बारे में क्यों बात करेगा। तो लिंशी बोलता है कि लेकिन मैं अपना जो प्लान है कैरी आउट करना चाह रहा हूँ स्मूथली और इसके लिए मुझे मिस ही की ज़रूरत पड़ेगी, यानी लिंगवाई की ज़रूरत पड़ेगी। और लिंशी बोलता है फिर कि मैं जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी मिस ही के साथ आ, मतलब लिंग लिंशी के साथ लिंशी जो है लिंगवाई के साथ इंगेजमेंट की बात आगे रखता है। तो बेसिकली हमारा लिंशी जो है मोमो से दूर जाने के लिए यहाँ पर कुछ बैठ के प्लान खिचड़ी बना रहा है। हम्म तो I guess ये वाला चैप्टर काफ़ी ड्रामेटिक होने वाला है। तो प्लीज़ आप लोग वॉच करते रहिए। चलिए आगे देखते हैं। तो हमारा ये रू रू बिग हेड और मूमू अभी कान लगा के सुन ही रहे होते हैं और इनको एक बात सुनाई देती है जो कि है इंगेजमेंट के बारे में। तो लिंशी बोलता है कि मैं जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी लिंगवाई के साथ इंगेजमेंट करना चाहता हूँ। अब ये बात सुनते से ही मानो इन दोनों के तो कानों में कहर ढा गया हो। मोमो का मुंह खुला का खुला खुला रह जाता है और बस वो चिल्लाने ही वाला होता है कि ही मोमो का मुंह बंद कर देता है। और तभी वहाँ से एक और एक आवाज़ आती है कि हाँ क्या हुआ। अब ये तीसरा आदमी लिंग बाई का बॉयफ्रेंड है, जो हम एग्जैक्टली बॉयफ्रेंड नहीं कह सकते, पर लिंग बाई जिस आदमी को अभी देख रही है कि वो सूटेबल है कि नहीं, आ, ये वो आदमी है। अब क्या होता है, इनके इस तरह की आवाज़ों की वजह से, खटपट की वजह से कोई अंदर से आवाज़ से पूछता है कि बाहर कौन है। और तभी कोई बोलता है कि मुझे लगता है कि कुछ नहीं है। अब ये तीनों ना नीचे छुप जाते हैं ये सोच के कि कोई इनको देख नहीं पाएगा करके। और तभी कोई बोलता है कि हो सकता है कि कोई वेटर हो जो बाईपास हुई हो, और ये लोग अपना अपना मुंह बंद करके बैठे रहते हैं। और तभी क्या कहते हैं, मुंह बोलता है मैं जाके देखता हूँ करके, और ये बोलता है गो गो करके। अब क्या होता है ना, दरवाज़ा खुलता है और ना वहाँ से सीईओ देखता है। अब सीईओ जब देखता है तो ये की भी नज़र सीईओ पे पड़ती है। अब ये लोग सब भाग रहे होते हैं और इतनी तेज़ी से भाग जाते हैं कि सीईओ को भी नहीं समझ में आता कि आखिरकार चल क्या रहा है। इन लोगों को लगता है कि इन लोगों को किसी ने नहीं देखा, लेकिन हमारे सीईओ ने इन लोगों को देख लिया है। तो अंदर से दादाजी पूछते हैं कि भाई कौन था। अब ना सीईओ एकदम से चौंक जाता है। अब वो कैसे बोल सकता है कि बाहर ही है जो इसको देख के ऐसे भाग गया। तो दादाजी बोलते हैं कि जो कुछ भी है हमारे कान लगा के बातें सुन रहा है वो अच्छा नहीं होगा उसके लिए। तो सीईओ बोलता है अरे कोई कोई नहीं, सिर्फ वेटर वेट्रेस जो थी वो बाईपास हो रही थी यहाँ से, इसीलिए हमें ऐसी आवाज़ आई होगी। तो दादाजी थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं और लिंगवई भी थोड़ी कंफ्यूज रहती है ये सुन के कि उसको इंगेजमेंट करे करनी पड़ेगी करके। तो बोलती है इंगेजमेंट और वो भी मेरे साथ।
और तभी लिंगशी बोलता है हाँ लेकिन ऑफ कोर्स ये जो है ट्रू वाली इंगेजमेंट नहीं होगी, ये फेक इंगेजमेंट होगी और इस तरीके से मुझे थोड़ा सा टाइम मिल जाएगा करके और मीडिया को और फैमिली का अटेंशन जो है इससे डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा और डोंट वरी, मैं गारंटी देता हूँ कि आपको इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी और आपके रेपुटेशन पे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो लिंगवाई सब सुनती है और लिंगवाई बोलती है कि यदि ये बात तुमने मुझे थोड़े समय पहले कही होती तो मैं बिना हेजिटेशन के तुम्हारे साथ एग्री हो जाती और कॉपरेट कर लेती और मेरे आखिरकार ये एक अच्छा कॉपरेशन है और मेरे डैड को और अंकल ग्रैंडफादर को इससे प्रॉफिट ही होने वाला है और तो मैं इसमें तुमको कॉपरेट कर लेती। लेकिन अभी क्या है, करेंटली मैं किसी को देख रही हूँ तो हम लोग अभी रिलेशनशिप में नहीं है, लेकिन आ, मैं देख रही हूँ कि हम दोनों के बीच में चीज़ें कैसे जाएगी, तो मैं आपको आपकी रिक्वेस्ट को जो है डिनाई करना पड़ेगा। अब ये बात सुन के हमारे दादाजी जो है ना एकदम से चौंक जाते हैं कि उनकी पोती जो है किसी को देख रही है, तो वो पूछते हैं व्हाट, तुम किसको देख रही हो करके, ए, और हाउ डेयर कि कोई मेरी ग्रैंड डॉटर के साथ में मेस कर रहा है, टेल मी कौन है वो, और इज़ दैट मुँह, वो सोचते हैं कि कोई मुँह नाम का लड़का। तो लिंची बोलता है मुँह मुँह क्या याओ करके। तो द मैन जिसका र्यूमर चल रहा था तुम्हारे साथ जब ये को कवर अप करना था, क्या वो आदमी? तो लिंग लिंग वही बोलती है हाँ वही आदमी। पहले तो हम लोगों ने ये एक्टिंग चालू की थी जिससे कि लोगों का ध्यान हम पे रहे और ये के ऊपर ना रहे, लेकिन फिर धीरे धीरे मुझे ऐसा लगने लगा कि जो मुँह है उसका मिस्टर मुँह है उनका नेचर मेरे से काफ़ी मिलता जुलता है और मैं काफ़ी उनके व्यवहार से सेटिस्फाइड थी और वो मुझे काफ़ी सूट भी करते हैं। मतलब यदि लिंगवाई पढ़ाई करती है तो ये जो लड़का मुँह है वो भी पढ़ाई करता है और इसके अलावा हम दोनों एक ही सेम सर्कल में पढ़े हैं और हम लोग एक दूसरे से वाकिफ़ हैं, इसलिए मैंने ऐसा डिसाइड किया है कि मैं इस रिलेशनशिप को थोड़ा सीरियसली लूँगी। तो I am sorry, मैं आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकती, ऐसा हमारी लिंगवाई बोलती है। अब क्या होता है, दादाजी को गुस्सा आता है और वो बोलते हैं मैं अगेंस्ट हूँ, और उसके लिंगवाई के पापा भी बोलते हैं हाँ तो मैं भी अगेंस्ट हूँ। और तभी ना लिंगवाई कुछ सुनती नहीं है, लेकिन उसके पापा और जो ग्रैंड फादर है उन दोनों के सिर के ऊपर थोड़े से गुस्से वाले तार दिखाई देते हैं। अब जिन याओ थोड़ा सा एटमॉस्फेयर को ईजी करने के लिए बोलता है क्यों ना हम पहले कुछ खा लेते हैं और फिर हम इस बारे में बात करते हैं। और तभी दादाजी बोलते हैं कि मेरा मतलब है कि हमने इन लोगों को साथ में बड़ा होते हुए देखा है और उसका करेक्टर जो है अच्छा है, बट लेकिन वो आदमी जो है थोड़ा सा कावर्ड है करके, और वो ना कभी भी मेरे से नज़रें मिलाकर बात नहीं करता है, और मैं अभी बता सकता हूँ कि ये जो लड़का है ना वो बहुत यूज़लेस है। और।
ये जो लड़का है इसको तो मैं ना खुद ही मार दूंगा यदि मेरी ग्रैंड डॉटर की तरफ ये आँख उठा के भी देखेगा तो। तो अब लिंगवाई के फादर बोलते हैं हाँ वो तुम्हारे लिए बिल्कुल अच्छा लड़का नहीं है और वो जो है उसको तो कोई फैमिली बैकग्राउंड भी इतना अच्छा नहीं है और ना ही वो जिनयाओ की तरह हैंडसम है और तुम्हारे ग्रैंडफादर ने जैसा कहा वो उसकी पर्सनैलिटी भी बहुत वीक है और वो जो है वो एक आउंस भी टैलेंटेड नहीं है और तुम दोनों जो है एक दूसरे के सूटेबल नहीं है। तो लिंगवाइन तुम अपनी आंखें खोलो और मैं ना कुछ तुम्हें ना थोड़ा सा आई ड्रॉप डाल के देता हूँ तुम्हारी आंखों में जिससे तुम्हें साफ साफ दिखाई दे करके। और ऐसा करके ना वो अपनी बेटी की आंख में आई ड्रॉप डाल रहे होते हैं। और तभी दादाजी बोलते हैं कि तुम सिर्फ लिंगवाई लिनशी के साथ में एंगेजमेंट करने के लिए तैयार कर दो, इवन यदि वो फेक है तो भी चलेगा। कंपेयर टू मोक्योंग याओ हमारा लिनशी ज़्यादा हैंडसम है और बेटर भी है और बेटर चॉइस भी रहेगी। और तभी उसका लिंगशी के फादर बोलते हैं, लिंगवाई के फादर बोलते हैं कि हाँ मैं भी एग्री करता हूँ। तो लिंगवाई बोलती है mister Lin I am sorry, मैं आपको इस मामले में हेल्प नहीं कर सकती हूँ। परहैप्स किसी दिन आप किसी को प्यार करो, किसी की केयर करो तो आप इस चीज़ को अंडरस्टैंड कर पाओगे कि कितना भी कुछ भी हो, हम कितनी भी कोई भी चीज़ को अचीव कर लें, कोई भी चीज़ पा लें, लेकिन किसी को यदि हम हर्ट करके वो चीज़ पाएंगे तो ये सही नहीं रहेगा। अब लिंशी पे लिंगवाई की बात का बहुत असर पड़ता है और वो सोचता है कि यदि हम वाकई में वो चीज़ पा भी ले तो आखिरी में हम किसी इंसान को हर्ट कर चुके होंगे और ये तो थॉर्न फिर किसी के दिल में चुभा होगा तो इसे निकाल पाना बहुत मुश्किल हो जाएगा और फिर ये रिलेशनशिप ऐसे नहीं चलेगा। तो लिंशी को भी ये बात समझ में आती है और लिंशी बोलता है ठीक है मुझे माफ़ कीजिएगा, मैंने जल्दबाजी में चीज़ों को कंसिडर नहीं किया, लेकिन आपने मुझे रिमाइंड किया। तो क्या है लिंशी ना ग्रैंडफादर से भी माफ़ी मांग लेता है और बोलता है मैं अपनी इस अनरीजनेबल रिक्वेस्ट के लिए माफ़ी मांगता हूँ और मैं लिंगवाई की प्लान उनको समझ सकता हूँ। तो ये प्लान जो था वैसे भी मैं कभी भी अपने लिए नहीं बना रहा था, ये प्लान मैं उस इंसान के लिए बना रहा था जिसके लिए मैं बहुत ही केयर करता हूँ। यदि मैं उसी को हर्ट कर दूँगा तो फिर कोई मतलब नहीं रहेगा। तो ये प्लान जो था मोमो के लिए था। अब यदि इस प्लान में मोमो ही हर्ट हो जाए तो इनके रिलेशनशिप का कोई अर्थ नहीं है। इन दी एंड मैं अब उसे हर्ट नहीं करना चाहता। तो दादाजी बोलते हैं कि लेकिन लिंशी तो सीईओ बोलता है ग्रैंडपा यदि यहाँ पर किसी तरह के शॉर्टकट होंगे तो ठीक होगा क्या? ये शॉर्टकट्स मेरे कैरियर को ज़रूर बेनिफिट देंगे, लेकिन यदि मैं इन शॉर्टकट्स को अपनाने के लिए यी को हर्ट करूँ, यी यी के फीलिंग्स को हर्ट करूँ तो आप मुझे बताइए कैसा लगेगा। अब ये बात सुन के तो दादाजी बहुत गुस्सा हो जाते हैं और बोलते हैं कि क्या तुम्हारी कोई डेथ विश है क्या, यदि कभी तुमने यी को हर्ट किया तो मैं तुम्हें मार दूंगा करके। तो इस ये होता है तो यही तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो हमें ऐसे कभी भी शॉर्टकट नहीं लेना चाहिए। तो जब लिंगवाई और लिनशी ने ये दूसरों को हर्ट नहीं करना चाहते हैं, तो हमें इनके विचारों की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो ये जो प्रपोज़ल हम लेके आए थे ये एकदम नील और वाइड है, अब हमें कुछ और प्लान सोचना पड़ेगा। तो दादाजी जी बोलते हैं ठीक है फ़ाइन, तुम यंग लोग जो हो बहुत स्मार्ट हो और तुम लोग किसी नए तरीके के साथ मेरे पास आना, पर तुम तो फिर यहाँ पर ये बात ख़त्म हो जाती है। लेकिन दादाजी बोलते हैं लेकिन जो भी हो तुम जो हो, लिंगवाई को बोलते हैं कि तुम मुई क्विंग के साथ में इंगेजमेंट नहीं कर सकती। तो लिंगवाई के पापा बोलते हैं हाँ दादाजी सही कह रहे हैं। अब क्या होता है, ये जो हमारे यी यी मुमू और बच्चे और ये जो लिंगवाई का सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड है, ये सब कार में जाके बैठते हैं। और तभी ये बोलता है कि मुझे लगता है कुछ तो मिस अंडरस्टैंडिंग हो गई है, लिंगवाई ने मुझे कभी भी कुछ भी बताया नहीं है और मुझे डाउट है कि वो इस चीज़ के लिए एग्री भी करेगी, तो हमको ना कुछ ऐसे सोचना नहीं चाहिए। तो ना अब जो लिंगवाई का ये जो मुँह वाला बॉयफ्रेंड है मुँह क्विंग, वो बोलता है कि यदि वो एग्री नहीं करती तो वो यहाँ पर क्यों आती उस लड़के के साथ ग्रैंडफादर को मिलवाने के लिए, मैं कितना बड़ा फूल था आ, और मैंने अपने ही औरत को दूसरे आदमी के पास भेज दिया करके। तो दूसरी तरफ मोमो सोचता है कि नो वंडर लिंशी जो है वो आजकल काफ़ी दिनों से मुझे अवॉइड कर रहा है, मुझे लगता है वो सीक्रेटली ये डेट को प्लॉट प्लॉट कर रहा था। तो ये बोलता है ये डेट कैसे हो सकती है, वहाँ तो जिनियाओ भी था, तो वो ऐसी चीज़ों में अपने आप को इन्वॉल्व थोड़ी ना करेगा। तो मोमो को बहुत गुस्सा आता है और बोलता है how dare you कि तुमने जिनियाओ का नाम मेंशन किया। और ये भी हो सकता है कि उसी ने इन दोनों को सेटअप किया हो करके, और नहीं तो कैसे वो दोनों लिंशी उसको प्रपोज़ करने जाता और वो ऐसे ही मिल जाते करके। जिनियाओ ने कुछ तो छुपा रहा है और उन, उसने इन दोनों का रिलेशनशिप को करवाया है करके, और ये दोनों शेमलेस पेयर ऐसे सीक्रेट में मीट कर रहे हैं। यानी मोमो के हिसाब से लिंशी और लिंगवाई जो है वो पहले से ही इंगेज थे और सीक्रेटली मीटिंग कर रहे थे और मोमो को नहीं बताया था, और अब उसके ऊपर से ये दोनों शादी भी करने जा रहे हैं। तो ये बोलता है नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता, जिन याओ जो है मुझे ना हर दिन अपने दिन की पूरी बातें बताता है, तो यदि ऐसा कुछ होता तो वो मुझे बताता और वो ऐसी सब चीज़ों को कवर भी नहीं करेगा। और तभी ना लिंग लिंगवाई का ये सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड बोलता है कि मैं ना ऑफन ही ज़्यादातर लिंगवाई को पिक करने जाता हूँ, उसका शेड्यूल बहुत टाइट रहता है, मैं उसको कभी छोड़ने जाता हूँ कभी लेने जाता हूँ, तो वो कब कहाँ किसी और से मिल सकती थी। तो ये लिंशी वाली चीज़ कहाँ से आ गई बीच में। तो मोमो और गुस्सा होता है, मोमो बोलता है कि तो फिर लिंशी उसको प्रपोज़ क्यों कर रहा है, अब तुम ये मत कहना कि उन लोगों ने डेटिंग का स्टेज जो है स्किप कर दिया और डायरेक्ट मैरिज के स्टेज पे आ गए हैं। और तो ये बोलता है कि हो सकता है ये सारी सब कुछ चीज़ें मिसअंडरस्टैंडिंग हो। तो ये सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड बोलता है कि हाँ वैसे तो मैं अभी भी लिंगवाई को ऑफिशियली बॉयफ्रेंड बना नहीं हूँ और मैं तो प्रोहिबिशन पीरियड में हूँ, तो मैं तो इस पोजीशन में नहीं हूँ कि उससे कोई भी सवाल जवाब कर सकूँ। और इसके अलावा यदि हम डेट भी करेंगे तो हमें हमारे शादी करने के लिए सबकी परमिशन लेनी पड़ेगी और सबकी परमिशन लेने के लिए हमारे फैमिलीज़ को इन्वॉल्व होना पड़ेगा और लिंगवाई के जो ग्रैंडफादर है यदि वो हमें अप्रूव नहीं करेंगे तो हमारी शादी कभी भी नहीं होगी। तो आ, आ, हम जो ग्रैंडफादर हैं वो कभी ना कभी तो हमको स्प्लिट ही कर देते, तो आज नहीं तो कल तो मेरा ब्रेकअप होना ही था। तो ये सोच के बेचारा बड़ा दुखी हो रहा होता है। तो ये बोलता है कि भाई तुम इतने पैसिमिस्टिक मत रहो, तुम्हें अच्छा सोचना चाहिए। अब यदि तुम दोनों अभी भी कपल नहीं हो और तुम ऐसे पैसिमिस्टिक सोचोगे तो कैसे चलेगा। तो ये बोलता है कि तुमको जो है यदि तुम अभी से ऐसा सोचोगे तो बाकी की आगे की जर्नी तुम कैसे कंप्लीट करोगे करके। और तभी ये बोलता है वेट ए सेकेंड, अब ना I think करके वैसे बोलता है। अब इतने में ना ये दोनों मुँह और ये सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड हमारे यी को देखने लगते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर एक मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है और इन लड़कों को अपना दिमाग लड़ाना पड़ रहा है कि आखिरकार बात क्या है। तो ये पूछता है क्या मिस्टर लिन तुम्हारे असिस्टेंट है क्या? तो मोमो बोलता है तुम ही बताओ, हमने इतने सालों तक कितना काम किया है और जैसे ही उसने ग्रेजुएट किया था वैसे ही मैंने उसे जो है अपने पास हायर कर लिया था और तब से वो मेरे पास काम कर रहा है करके। और ना जो मोमो होता है वो प्राउड बहुत होता है और बोलता है कि जो कुछ भी आज उसने सीखा है सब कुछ मेरे मैंने आ, सिखाया है। और अपने मन में सोचता है कि मेरा मैनेजर जो है कितना हैंडसम है और मैं जो हूँ बहुत ही ज़्यादा चार्मिंग बॉस हूँ। अब इसका मैनेजर यानी लिंशी इसका मैनेजर है। तो मोमो बोलता है, तो ये बोलता है तो कि मेरे ग्रैंडफादर फिर तुम्हारे असिस्टेंट पे क्यों कोई फेवर करेंगे। तो मोमो एकदम से चिढ़ जाता है और बोलता है कि आ, वो क्यों नहीं करेंगे उसके ऊपर कोई फेवर, जो लिंशी है वो बहुत ही एक्सलेंट है, परफेक्ट है, हर वे में परफेक्ट है। अब हमारा मोमो जो है सारे इमेजिनेशन गलत ही कर रहा है, उसको जो परफेक्ट लग रहा है वो लिंशी का बॉडी वगैरह इमेजिन करके बोल रहा है करके। तो मोमो बोलता है कि जो हमारा लिंशी है वो बहुत ही टॉल है और उसका वे वेस्ट जो है वो भी स्लिम है, उसके लेग्स भी बहुत अच्छे हैं और उसके बाल भी बहुत थिक हैं और वो बहुत डिग्निफाइड है। मतलब हमारा मोमो अभी भी जो है उसका इमेजिनेशन जो है बहुत ही वाइल्ड जा रहा है।
तो कोई भी क्यों भी कोई क्यों ना उसको ऐसे मास्टरपीस को मतलब जो हेवन से आया है उसको उसके ऊपर कोई भी आ, मतलब मेहरबानी क्यों नहीं करेगा, उसके ऊपर कोई फेवर क्यों नहीं करेगा। अब क्या होता है, ये और जो सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड है वो साथ में बैठे हैं और दोनों सोच रहे होते हैं कि मोमो पता नहीं किस दिशा में सोच रहा है। तो ये बोलता है कि तुम जो हो मुझे ऐसा लगता है कि तुम अपन तुम्हारा जो व्यू है थिंकिंग का वो ज़रा अलग सा हो रहा है। अ, मैं भी इतना जो हूँ बेस्ड नहीं हूँ जिनयाओ को लेके, और कंसिडर करो कि उसने अभी सिर्फ मैरिज के बारे में ही कहा है और अभी उसकी फैमिली से भी कंसर्न लेना बाकी है। और क्या है कि मेरे जो ग्रैंडफादर हैं इस सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं, तो वो मिस्टर लिन को क्यों पसंद करेंगे। तो मोमो फिर से थोड़ा सा चिढ़ जाता है और बोलता है कि अरे तुम जो हो एप्पल्स को ऑरेंज से कैसे कंपेयर कर सकते हो। तो बेचारा सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड एकदम से शॉक्ड हो जाता है क्योंकि उसकी तो बेइज्जती पे बेइज्जती हुई हो रही है। अब मोमो बोलता है कि लिंशी जो है सौ गुना ज़्यादा हैंडसम है इस सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड की अपेक्षा। फिर बोलता है नहीं नहीं वो थाउजेंड टाइम्स बेटर है, ऐसा कह के एक बुक्का मार देता है सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड के मुंह पे। और ऐसे उसको बेसिकली वो फिज़िकली हर्ट नहीं कर रहा है, लेकिन वो उसको ऐसी कटु बातें बोल के उसके दिल पे चोट पहुंचा रहा है। और फिर बोलता है कि एक्चुअली वो टेन थाउजेंड टाइम बेटर है करके। और तभी सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड जो है बेचारा रोने लगता है और सैड सा हो जाता है और बोलता है क्या तुम दोनों मेरी इंसल्ट करना बंद करोगे। तो ये बोलता है कि मैरिज जो है वो दो लोगों के बीच में है और दो फैमिलियों के बीच में है, लेकिन दो लोगों के बीच में नहीं हो रही है करके। और जो मेरे ग्रैंडफादर है वो एक्चुअली में मिस्टर लिन को जो है वो एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है। तो इसका मतलब ये नहीं है क्या कि लिंशी जो है वो किसी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फैमिली से है, क्योंकि यदि कोई बड़ा आदमी नहीं होगा तो वो मिस्टर ही के कांटेक्ट में कैसे आएगा करके। तो ओ, क्या कहते हैं मोमो सोचता है कि ऐसा भी हो सकता है कि वो खुद अपने लिए ये सब कर रहे हैं करके। तो ये बोलता है कि मैं सिर्फ गेस कर रहा हूँ और हो सकता है कि इतना कॉम्प्लिकेटेड भी ना हो। अब सबके सब चुप बैठ जाते हैं। तभी मोमो का एहसास होता है और वो बोलता है कि हो सकता है तुम्हारा पॉइंट ऑफ व्यू सही है, मैं एडमिट करता हूँ कि यही एक्सप्लेनेशन जो है तुम्हारा वो थोड़ा सेंस बना रहा है। मैं लिंशी को बहुत समय से जानता था, हमारे यूनिवर्सिटी के टाइम से जानता था, पर।
मैंने पता नहीं क्यों उसके कभी भी बैकग्राउंड में कभी भी कोशिश नहीं की झाँक के देखने की। और उसके जो सर्कल के लोग थे वो भी बहुत वेल्दी फैमिली से थे और मेरे को कभी भी उससे इस तरीके की बात करने का चांस नहीं मिला। और हम लोग इतना क्लोज़ भी नहीं थे और वो दूसरे टाइप के प्ले बॉयज़ की तरह भी नहीं था। और वो जो है कि वो सबको देखता तो था, सबसे स्माइल भी करता था, पर वो सब डील करने के लिए ही करता था। वो कभी भी किसी के साथ हुकअप नहीं हुआ था करके। और जो वो मुझे दे, देखता है तो उसकी नज़र कुछ अलग ही होती है और वो बिल्कुल ही मेरी आँखों के अंदर देखता है और उसमें एक पर्पस भी दिखाई देता है। और मैं उस वक्त लिंशी से बहुत अट्रैक्टेड भी था करके, तो मैंने डेलिबरेटली सारी चीज़ें उसके आजू बाजू की इग्नोर कर दी थी और सारा फोकस उसी के ऊपर कर दिया था। फिर मैंने उसको अपने बॉर्न स्टार एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में ग्रेजुएशन के बाद इनवाइट किया काम करने के लिए। और फिर हमारे जो पाथ से पाथ है फैमिली के, वो बहुत बैकग्राउंड अच्छा था, तो मुझे नाइन्टी परसेंट श्योर था कि वो मेरे फेस के ऊपर शायद हंस देगा, तो पर उसने ऐसा नहीं किया और वो मेरे फीलिंग्स के बारे में हमेशा से जानता था। तो फॉर सम रीज़न मैं उसके लिए स्पेशल था और हम काफ़ी समय से टुगेदर भी थे। अब तो मुझे लगा कि अभी भी बहुत सारा टाइम बचा हुआ है, तो मैंने उसे कई बार टेस्ट भी किया इतने सालों में और वो हमारा जो रिलेशन था हमेशा उसको प्रोफेशनली रखता था। हम क्लोज़ तो थे फ्रेंड से ज़्यादा, बट नॉट लवर्स थे। और आ, हम जब हम लोग थोड़ा प्रोग्रेस करने लगे तो हम मुझे नहीं लगा था कि ऐसा कुछ हो जाएगा करके। और और ऐसा कुछ आ, ऐसा होगा कि मैं अपना जो लव है उसके साथ शेयर नहीं कर पाऊँगा। और हमें हम लोग शायद हमेशा एक तरह के कन्फ्यूजन में ही रहेंगे, विदाउट एनी होप और विदाउट एनी फ्यूचर करके। तो मोमो एक्चुअली बहुत सैड हो जाता है। और ये और ये जो सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड है ये दोनों मोमो को भी देखते हैं। और तो अभी सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड जो है वो बोलता है हाँ मैं तुम्हें कम्प्लीटली अंडरस्टैंड कर सकता हूँ क्योंकि मैं भी लिंगवाई को पिछले बीस सालों से सीक्रेटली चाहता हूँ, पर मैंने कभी भी उसे अपना ट्रू फीलिंग्स नहीं बताया। और इस बार वो मेरे पास आई थी खुद से, वो भी ये ड्रामा करने के लिए, और तो मैं उसको ये अपॉर्चुनिटी जाने नहीं दे सकता था, इसलिए मैंने उससे फट से ये ड्रामा में साथ देने के लिए हाँ कर दिया।
पर मैं ने कभी नहीं सोचा था कि कोई और आदमी भी आके उसको ऐसे प्रपोज़ करेगा करके और मैं कितना बड़ा लूज़र हूँ। ऐसा सोच के ना हमारा ये जो सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड होता है वो भी दुखी हो रहा होता। अब ये पीछे बैठ के इन दोनों की बातें सुन रहा होता है और इन दोनों को चीयर अप करता है, बोलता है भाई तुम दोनों चीयर अप हो जाओ और ऐसे किसी भी कंक्लूजन पे मत पहुंचो और, और तुम लोगों को जिससे तुम लोग प्यार करते हो उन पर ट्रस्ट करना चाहिए। और मुझे ऐसा नहीं लगता कि मिस्टर लिन और लिंगवाई जो है इस मामले में कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे और वो फैमिलीज़ के लिए अपने हैप्पीनेस को ऐसे मार देंगे। और क्या तुम लोग अपने अपने पार्टनर्स को मेरे से ज़्यादा नहीं जानते हो क्या? तो मोमो बोलता है ऑफ कोर्स हम लोग जानते हैं, दैट्स वाई ये इम्पॉसिबल है लिंशी के लिए कि वो किसी और को प्रपोज़ करे। वो प्ले बॉय की तरह दिखता ज़रूर है लेकिन वो बहुत रिजर्व नेचर का है। और क्या कहते हैं वहाँ पर बहुत सारे कई बार औरतें भी थी जो लिंशी को रिझाना चाहती थी, लेकिन उसने कभी भी किसी के भी चंगुल में वो फंसा नहीं। तो मुझे ऐसा लगता है कि वो अपने आप को काफ़ी अच्छे से प्रोटेक्ट कर सकता है। और तभी वो ना एकदम से मुँह का दिमाग ख़राब हो जाता है और वो एकदम से सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड की तरफ देखता है और बोलता है और तुम और तुम तो इतने बड़े ट्रैश हो कि तुम बीस सालों में, में भी कुछ नहीं कर पाए, जबकि तुम्हारे पास तो इतना ज़्यादा टाइम था। और अब जब ऐसी नौबत आ गई है तब भी तुम कुछ नहीं कर रहे हो। यदि तुमने उस टाइम पे हेजिटेशन नहीं किया होता तो लिंशी आज लिंगवाई को प्रपोज़ करने नहीं जाता था। और तो तुमको अब आदमी आदमियों के जैसा स्टैंड अप लेना पड़ेगा और जाके उसको प्रपोज़ करना पड़ेगा। अपनी औरत को जाओ और अपने पास लेके आओ। तो जो ये सो कॉल बॉयफ्रेंड है वो बोलता है कि मुझे ब्लेम मत दो, तुम्हें अपने असिस्टेंट का पहले ख्याल रखना चाहिए था। यदि वो इतना ही अच्छा है और तुम इतना ही उसको बहुत ज़्यादा प्यार करते हो तो तुम क्यों नहीं उसको जाके अपने पास ले आते करके। तो अब दिखाते हैं कि कैसे जो सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड है मोमो के मुँह के ऊपर घुसा मारता है अपने इमेजिनेशंस में और तभी बोलता है कि इवन मैं जो हूँ अभी भी प्रोबेशन पीरियड में हूँ और मैं लिंगवई के कभी भी आगे आके नहीं खड़ा हूँ, लेकिन फिर भी मैंने अपना लव जो है उसको कन्फेस किया है, तो मुझे किसी भी बात का रिग्रेट नहीं है यदि वो मुझे नहीं भी अपनाती है तो। और कंपेयर टू मी तुम तो कुछ भी नहीं हो। और फिर दोनों एक दूसरे से लड़ने लगते हैं, दोनों एक दूसरे को गुस्सा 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 मारने लगते हैं और फिर बोलते हैं अरे ये बहुत दुख रहा है, बहुत दुख रहा है। और एकदम कैट डॉग की तरह इनका फाइट चलता है। तो क्या होता है हमारा ये बोलता है भाई तुम लोग रुक जाओ, आ, आ, हम लोग जो है सब एक ही साइड में हैं तो हमें इस बारे में ऐसे अर्ग नहीं करना चाहिए, आ, हमको कोई प्लान सोचना चाहिए मिलके। अब सब लोग सोचते हैं कि हाँ भाई प्लान सोचना चाहिए।
तभी मोमो बोलता है कि हाँ ठीक है, फिर तुम्हारा ब्राइट आइडिया क्या है, आ, उनको बैठे हुए देखो और उनकी शादी हो जाने दो। ऐसा यदि हुआ तो मैं तो जो दूल्हा है उसको चुरा लूँगा, चाहे कुछ भी हो जाए। तो ना सो कॉल बॉयफ्रेंड में भी थोड़ी हिम्मत आ जाती है, तो वो बोलता है हाँ मैं भी, यदि ऐसा कुछ होगा तो मैं तुम्हारे तुम्हारे प्लान में साथ दूँगा। तो मुँह बोलता है अच्छा तो अब तुम्हें भी फाइटिंग स्पिरिट आ गई है। तो सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड बोलता है हाँ भाई बेटर होगा कि आ, मैं अपना फेस लूज़ कर दूँ, लेकिन अब जिस औरत को मैं प्यार करता हूँ उसके लिए मैं फ़ाइट तो करूँ, तो फिर मुझे बाद में रिग्रेट नहीं होगा। और तभी हमारा मोमो बोलता है कि मुइंग क्विंग, मुझे कभी भी ऐसा नहीं लगा था कि तुम इतने वाइज हो करके। और हमारा सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड यानी मुइंग की बोलता है कि मैंने भी ऐसा नहीं सोचा था कि तुम जो हो इतने आ, सोच विचार करने वाले आदमी हो। और तभी ये सोचता है अब लगता है कि इन दोनों को मेरी कोई ज़रूरत नहीं है। अब रात हो चली होती है, घर दिखाते हैं। ये जो है घर पहुंच जाता है और अभी तक जिनियाओ आया नहीं होता और वो घर में आगे पीछे आगे पीछे चल रहा होता है। जैसे ही जिनियाओ घर आता है, यानी हमारे सीईओ घर आते हैं, वैसे ही एकदम से टूट पड़ता है और बोलता है मुझे सच बताओ कि मिस्टर लिन ने लिंगवाई को क्यों प्रपोज़ किया और मुझे इसके बारे में क्यों नहीं पता है, और ये दोनों कब प्यार में पड़ गए, और तुमने मुझे इसके बारे में क्यों नहीं बताया कि डिनर था, और तुम कितने देर तक के लिए प्लान कर रहे थे ये सब मेरे से छुपाने का, यदि मैं नहीं पूछता तो। तो सीईओ अपना जैकेट उतारता है और बोलता है कि पहले तो तुम मुझे ये बताओ कि तुम और मुएंग यानी हमारे मुमू हम लोगों की बातें आउटसाइड विंडो की क्यों सुन रहे थे, और उसके साथ साथ तुम्हारे साथ वो मुनक्यों याओ भी था यानी वो सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड, तो तुम तीनों एक्चुअली वहाँ पर क्या कर रहे थे? तो और यदि मैं नहीं होता और ग्रैंडपा को पता चल जाता और ग्रैंडपा फादर तुमको पकड़ लेते ना, तब तुम्हें पता चलता। तो ही थोड़ा सा हिचकिचाता है, फिर बोलता है कि हम लोग एक्चुअली वहाँ से पास कर रहे थे, मतलब हम लोग वहाँ से गुजर रहे थे। पर तुम जो हो ना मेरा क्वेश्चन जो है ना घुमाने की कोशिश मत करो, पहले मैंने क्वेश्चन पूछा है तो मुझे एक्सप्लेन करो। तो सीईओ जो है बोलता है ये थोड़ा सा लिटिल कॉम्प्लिकेटेड है, मैं तुम्हें पूरा डिटेल में नहीं बता सकता, बट मैं इतना बता सकता हूँ कि लिंगवाई ने लिंशी का प्रपोजल जो है डाउन कर दिया है। तो ये बहुत खुश होता है, बोलता है रियली, और फिर एकदम से ना फ़ोन उठाता है और बोलता है कि ये तो बहुत ग्रेट न्यूज़ है, मुझे ना मोमो को फट से बता देना चाहिए। और वो लोग ना क्या कहते हैं ब्राइड को किडनैप करने का और ग्रूम को किडनैप करने का जो है प्लान बना रहे हैं और एक फ्यूचर वेडिंग में। तो मुझे नहीं पता कि वो लोग एक्चुअली में क्या करेगा।
और हम लोग अभी भी डिबेट कर रहे थे कि हमको उसको लिंगवाई को वार्न करना चाहिए कि नहीं। हाँ लेकिन अब अच्छी बात है कि लिंगवाई ने उसको, उसके प्रपोज़ल को हाँ नहीं किया तो मुझे वरी करने की ज़रूरत नहीं है। तो सीईओ जो है ना यी का हाथ पकड़ लेता है और बोलता है, ऐसा मत करो। तो यी कंफ्यूज हो जाता है। तभी सीईओ बोलता है कि मुझे ऐसा लगता है कि उन दोनों को, उन लोगों को कम्युनिकेट ईच अदर से करने के लिए हमें टाइम देना चाहिए। और यदि तुम इस बार उन्हें बता भी दोगे तो नेक्स्ट टाइम उनको कौन बचाएगा करके। इस बार तो लिंगवाई थी जिसने लिंशी को एहसास दिलाया कि वो जो कर रहा है वो गलत कर रहा है, लेकिन अगली बार कोई और लड़की होगी तब क्या होगा, क्या तब तुम उनको मदद कर सकोगे? और एक तरीके से हम लोग आउटसाइडर हैं तो हम इस चीज़ को क्लियरली देख सकते हैं और हमने उन लोगों को काफ़ी समय तक टुगेदर भी देखा है। तो मैं ये चाहता हूँ कि वो दोनों उन साइड जो हैं, मतलब मोमो और लिंशी और ये अपने आप ईच अदर में बात करे करके। हाँ, और उन लोगों को उनके अपने रीज़न होंगे जो वो लोग ऐसा कर रहे हैं और उनको ये रीज़न खुद ही क्लियर करने होंगे। यदि हम इसमें इन्वॉल्व होंगे तो हो सकता है उनका रिलेशनशिप फ्यूचर में इफ़ेक्ट करेगा करके। और ये दोनों एक दूसरे पे ट्रस्ट करेंगे तभी तो ये लोग कम्युनिकेट कर पाएंगे। और अभी तक लिंशी ने मोमो को कुछ भी नहीं बताया है और इसका मतलब ये है कि शायद वो ये सारे प्रॉब्लम्स अपने आप ही सॉल्व करना चाहता है। और जो मोमो है वो सोचता है कि वो जो है लिंशी पे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करता है। तो ये जो है फिर काम डाउन हो जाता है और सीईओ के गले में हाथ डाल के उसको अपने गले लगा लेता है और बोलता है ठीक है तुम्हारे पास एक पॉइंट तो है। और हो होपफुली वो अपने आप को जो है फील कर सके अपने फीलिंग्स को। और फिर गले लगाते हुए बोलता है कि यदि ऐसा कुछ हमारे साथ हुआ तो मैं तो तुमसे आके डायरेक्टली पूछूंगा। और उन लोगों ने एक दूसरे के साथ बातें नहीं की शेयर, इसलिए ऐसा हुआ। तो मुझे ऐसा लगता है कि हमें कम्प्लीटली एक दूसरे पे भरोसा करना चाहते चाहिए करके। तुम राइट हो, मुझे इस मैटर से बाहर रहना चाहिए। फिर दोनों खुशी खुशी गले मिल जाते हैं। अब रात का ही समय है और क्या होता है, दूसरी साइड में दिखाते हैं कि एक छोटी सी किटी है हमारी स्वीडी। आप लोगों को याद होगा कि स्वीडी हमारी लिंशी की किटी है, तो वो लिंशी के पैजामे को खींच तान रही होती है और लिंशी जो है कंप्यूटर पे टाइप कर रहा होता है अपना लेटर रेजिग्नेशन का, यानी वो मोमो की जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है वहाँ से वो अपना इस्तीफ़ा देना चाहता है करके। अब लिंशी किसी तरह कंप्यूटर पे बैठ के टिक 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 टाइप करता है और अपना नाम भी लिखता है, फिर अपने ग्लासेस उतारता है और सोचता है, लेकिन इस सब के बीच में हमारी जो स्वीडी है वो तो अभी भी पैरों के बीच में कभी पैजामा इधर खींच रही है, कभी उधर खींच रही है। अब लिंशी बोलता है स्टॉप इट स्वीडी, और अपना मेल चेक करता है और उसमें एक फ़ाइल भी अटैच करता है और सेंड करने ही वाला होता है कि स्वीडी जो है उसको भी कुछ एहसास होता है और वो बड़ी गंभीरता से अपने मास्टर को देखती है और बोलती है म्याऊं म्याऊं और मेरी तरफ देखो। और तभी स्वीडी की बात कोई सुनता नहीं तो म्याऊं म्याऊं और ज़्यादा म्याऊं म्याऊं करती है और फिर एकदम से रॉ करके बोलती है कि मैं जो हूँ एंग्री हूँ करके, और एकदम से फिर कंप्यूटर लैपटॉप के आगे आ जाती है और फिर से म्याऊं म्याऊं करती है और उसके जो माउस का जो हाथ उसका माउस पे रखा होता है उसके ऊपर वो अपना पाँव रख देती है, जिसकी वजह से जो है माउस दब जाता है। अब लिंशी जो है वो थोड़ा घबरा जाता है और वो सोचता है क्या उसका मेल सेंड हो गया। और तभी म्याऊं म्याऊं जो होती है लिंशी के जस्ट फेस टू फेस आ जाती है और अपने मन में सोचती है कि भाई मेरी तरफ देखो, और तभी फिर से म्याऊं बोलती है। तो लिंशी बोलता है मेरे सामने से हटो स्वीटी। तो म्याऊं बोलती है म्याऊं, और लिंशी बोलता है मुझे स्क्रीन देखने दो। और स्वीडी फिर से करती है म्याऊं, क्योंकि स्वीडी को हटा दिया जा रहा होता है। स्वीडी को बहुत हटा हुटू के साइड में कैसे तैसे बिठा दिया जाता है। और तभी लिंशी देखता है कि मेल गया नहीं तो कहाँ गया, अभी तो था। तभी दिखाते हैं कि ड्राफ्ट में एक मेल सेव हो गया। अब लिंशी की सांस में सांस होती है और वो सोचता है कि थैंक गॉड ये मेल अभी सेंड नहीं हुआ। तभी वो अपनी स्वीडी के सिर के ऊपर हाथ लगाता है और बोलता है कि तुम ना, तुम्हारा मैस करना ऐसे अलाउड नहीं है, डैडी जो है वो काम कर रहे हैं अभी। और फिर अपने मन में सोचता है कि मैं हेजिटेट कर रहा था और मुझे ऐसा लगता है कि स्वी स्वीडी जो है उसने मेरे लिए एक चॉइस बनाई है करके। और अब ये परहैप्स अब जो है ये टाइम आ गया है जब मैं अपना डिसीजन लूँ। और फिर वो याद करता है कैसे लिंगवाई के साथ उसकी बात हुई थी कि लिंगवाई ने कहा कि एक दिन ऐसा आएगा जब तुम अंडरस्टैंड करोगे कि इस टाइप की चीज़ें जो होती है वो पर्सन को हर्ट भी कर सकती है जिसके लिए तुम केयर करते हो, चाहे रीज़न कुछ भी हो। और यदि तुम्हें वो मिल भी जाता है जो तुम्हें चाहिए था तो इन दी एंड तुम कभी भी वो थॉर्न को उस इंसान के हार्ट में से निकाल नहीं सकते जिसकी वजह से वो हर्ट हुआ है।
तो लिंशी सोचता है क्या मोमो हर्ट होगा और फिर सोचता है कि हाँ श्योर वो ज़रूर हर्ट होगा। आफ्टर ऑल और उसकी आफ्टर ऑल जो है मोमो की आँखें सिर्फ मेरे लिए ही हैं करके एंड वो जो है बहुत ही पॉजिटिव है, वो कैसे मुझे किसी और के साथ रिलेशनशिप में देख सकता है और वो जो है कभी भी इस चीज़ को स्टैंड नहीं करेगा, इवन वो फेक क्यों ना हो। पर यदि जब भी ऐसा होगा वो कितना क्यूट लगेगा। अब क्या होता है, म्याऊं म्याऊं जो है हमारी स्वीटी वापस आती है, लिंशी के गले लगती है। तो लिंशी जो है अपनी किटी को अपने गले लगाता है और बोलता है आ, क्या तुम्हें भी मोमो पसंद है? क्या सच, क्यों तुम्हें पसंद है ना वो स्वीटी? तो अपने आप ही आंसर भी दे देता है मोमो को इमेजिनेट करते हुए कि हाँ तुम्हें बिल्कुल जो मोमो है वो पसंद है। लेकिन हमारी जो स्वीटी होती है वो थोड़ा सा अपना मुंह इधर उधर घुमाती है। और तभी लिंशी बोलता है कि मुझे पता है तुम डैडी को हेल्प करोगी मोमो की अच्छी तरीके से केयर करने में, लेकिन जो हमारी किटी है उसको ऐसा कुछ भी नहीं है। अब दूसरा सीन आता है जहाँ पर सेट दिखाया जाता है शूटिंग का। मैंने जैसे बताया था कि अब यी का जो रोल है एक नए ड्रामे में, उसमें यी के बाल लंबे होने वाले हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली अभी आगे के शायद कुछ सीन हमें इसके लंबे बाल देखने पड़ेंगे। बट मेरे हिसाब से तो यी काफ़ी हैंडसम दिख रहा है। आप लोग बताइएगा मुझे कि ये वाकई में आपको कैसा लगा। तो मेकअप चल रहा होता है और ये जो है वो थोड़ा नर्वस हो रहा होता है और अपना स्क्रिप्ट पढ़ रहा होता है। और तभी जो हमारी जे मिस जिंग है वो बोलती है कि थोड़ा सा कोई पानी ले आओ करके। और तभी वो बोलती है कि मिस्टर यी, और तभी यी बोलता है नहीं नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे बस इतना थोड़ी सी वरी मैं वरीड हूँ और मैं ना बाथरूम यूज़ करके आता हूँ, नहीं तो मुझे मिडिल फिल्म के बीच में बाथरूम यूज़ करना पड़ेगा। तो लिंशी बोलता है रिलैक्स, इतना प्रेशर मत लो, तुम अपने आप को पहले काम डाउन करो और सबको थोड़ा ना थोड़ा टाइम चाहिए एडजस्ट होने में, एंड डोंट वरी, मैं तुम्हारे जस्ट बाजू में ही रहूँगा हर दिन। अब हमारी यी के बाल वाल भी बन रहे होते हैं और यी बोलता है थैंक यू मिस्टर लिन, और अपने मन में सोचता है कि उसको रिलैक्स होना है, रिलैक्स होना है। फिर मन में ये भी सोचता है कि मिस्टर लिन एंड जिंग टिन जो है वो मेरे साथ है करके, तो सब लोग सब कुछ ठीक ही होगा। अब क्या होता है, एक और एक आदमी की एंट्री होती है जिसके बाल भी बड़े होते हैं। अब ये लड़का भी अच्छा ही दिख रहा है मेरे हिसाब से तो। आ, आ, तो ये सोचता है क्या वो यहाँ पर आके मुझे हेलो बोलने वाला है क्या? आ, और फिर वो सोचते हैं कि जैसे मोमो को कहा था कि ए, तुम दोनों जो हो तुम दोनों का अनयूजुअल बैकग्राउंड है और तुम लोग जो हो बहुत ही स्पेशल हो बिज़नेस में। और पर्सनली मैं रिकमेंड करूँगा कि तुम जो हो थोड़ा पोलाइटली बिहेव करना और इन लोगों से अपना डिस्टेंस क्रिएट करना। और ये को ये सारी बातें याद आती है। तो यही सोचता है अपने मन में, चूँकि वो मुझे यहाँ पर ग्रीट करने आ रहा है तो मुझे उसके साथ फ्रेंडली नेचर का होना चाहिए। लेकिन क्या होता है, ये जो लड़का है जो आया है, ये ना ये हाय तो करता है लेकिन यी के हाय का जवाब नहीं देता और यी को बाईपास कर देता है और डायरेक्टली आके लिंशी के सामने खड़ा हो जाता है और बोलता है कज़न शी, यानी कि ये हमारे लिंशी का भाई है, कज़न है। तो लिंशी बोलता है हाय टीन, और तभी जो ही है वो ऐसे स्क्रिप्ट पढ़ने का नाटक करता है और बात सुनता है और सोचता है कि अच्छा तो ये मिस्टर लिन के लिए आया है। तो ये टिन जो है वो बोलता है कि मेरी मदर ने मुझे एक मैसेज देने के लिए कहा है। तो लिंशी बोलता है कि ओके, क्या कहा है मेरी लवली आंट ने तुम्हें मैसेज देने के लिए? तो टिन बोलता है कि उसने कहा है कि तुम्हें बिहेव करना चाहिए और तुम्हें ना ये ऐसे गेम्स नहीं खे, खेलने चाहिए और तुमने जब यहाँ से जाने का सोचा ही था तो तुम्हें बाद में रिग्रेट नहीं करना चाहिए। तो लिंशी सब बातें सुनता है। अब इसका कज़न चला जाता है और तभी कोई बोलता है वेट करो, और फिर लिंशी बोलता है क्या ग्रैंडफादर ठीक है? तो कज़न जो है वो ना एकदम से इरिटेट हो जाता है, बोलता है कि हाँ वो ठीक है और वो अभी तक अपने डेथ बेड पे नहीं है, हाँ, और अपना हिपोक्रेसी जो है ना वो बंद करो, ये मुझे जो है बहुत सिक फील कराती है। ये और उनको जो है स्ट्रोक भी आया था और वो बहुत ही ज़्यादा तुम पे नाराज़ भी थे जो कुछ तुमने किया उसके बाद। और आफ्टर ऑल जो इतने साल थे तुम्हारे जाने के बाद तुमने कब उनका केयर किया है करके, ऐसा करके वो जाने लगता है। अब जो हमारा यी है वो ये सारी बातें सुनता है और ना लिंशी के कज़न टिन को भी देखता है और बेचारे के मुंह के ऊपर एकदम से क्वेश्चन मार्क आ जाता है क्योंकि ये जो कज़न है वो यी को भी एक लुक दे के जाता है। तो लिंशी देखता है ये सब और लिंशी बोलता है इट्स ओके, इग्नोर करो उसको, और वो कोई बुरा आदमी नहीं है और बस वो थोड़ा सा मीन है करके। और तभी ये बोलता है क्या तुम उसे जानते हो? मुझे जहाँ तक है सुनाई है कि वो तुम्हारा कज़न है। तो लिंशी बताता है हाँ वो मेरी आंटी का यंगेस्ट सन है और हम कज़न हैं। तो ये बोलता है ओ आई सी, तो अब कैसे मिस्टर लिन के पास अचानक से एक कज़न आ गया है और ये एक दूसरा क्लू है जो मुझे मोमो को बताना चाहिए करके। और वो हमारे लिंशी के कज़न को जाते हुए देखता है और बोलता है ये कितना अनफ्रेंडली था। आ, तो मैं ऐसा सोच रहा हूँ कि मैं ऐसा कंसिडर करता हूँ कि ये मेरा एक रेगुलर कोलीग है जो आगे चला गया है। और तभी वो असिस्टेंट बोलता है कि मिस्टर यी क्या आप रेडी हो? तो यी को एकदम से याद आता है कि वो स्क्रिप्ट पढ़ रहा था और बोलता है हाँ मैं रेडी हूँ। अब एक्टिंग स्टार्ट होती है। अब इस एक्टिंग में यी को पोज देना है आलकी पालकी मार के वो कुछ पी रहा है और तभी सीन कट होता है और बोलते हैं कि बड़ा अच्छा सीन था। नेक्स्ट सीन में क्या होता है, हमारे यी को बांसुरी बजानी है और ना फिर सबसे सब लोग बोलते हैं कट, ये भी ग्रेट जॉब था और अच्छा सीन था। अब इसमें हमारा जो है ये बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है, ये वाला सीन भी कट हो जाता है। अब क्या होता है, आ, हमारी मिस जिंटिन जो है आ, वो बोलती है कि एक काम करो तुम थोड़ी देर के लिए सो जाओ और जब नेक्स्ट सीन आएगा तब हाँ मैं तुम्हें उठा दूँगी। तो ये बोलता है नहीं ठीक है मैं यहीं ठीक हूँ, मैं यहाँ पर दूसरे लोगों की परफॉर्म को देखना चाहता हूँ बैठ के। और तभी मिस जिंग बोलती हैं कि मैं तुम्हारे लिए ब्लैंकेट लेके आती हूँ। तो ये बोलता है ओके। ये बैठ के सबको देख रहा होता है और तभी वो देखता है कि कोई उसकी तरफ आ रहा है और तभी ना ये लोग गॉसिप सुनता है कि देखो वो सेट पे है और मंथ के आखिरी में आएगा और कुछ ही दिनों में आ जाएगा और मुझे तो पता भी नहीं है कि ये सीन कब शूट होगा और जब वो यहाँ आएगा तो हम लोग का शूटिंग रैप अप हो जाएगा और मैं अपना शॉट जो है मिस कर दूँगी और इसीलिए हमको क्लोज स्टिक करके चलना चाहिए क्योंकि वो एक बार यहाँ आ जाएगा तो वो हमें ज़रूर नोटिस करेगा और हमें लकीली कोई ना कोई ब्रेक मिल जाएगा। तो यही सोचता भाई कौन आ रहा है। और तभी एक लड़की बोलती है हाँ तुम लोग सब सही कर रहे हो, हमें जो है इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाना चाहिए और यदि मिस्टर फैंग आ रहे हैं तो मैं तो उनके साथ लव में ही पड़ जाऊंगी, वो भी फर्स्ट साइट में। और ये एक बहुत ही वर्थ इट होगा यदि मैं उनके साथ कोई मतलब रिलेशनशिप भी बना लेती हूँ और हो सकता है मुझे कोई और नया रोल भी मिल जाए और मैं कोई टॉप की एक्ट्रेस भी नहीं बनना चाहती, बस मैं तो एक चांस चाहती हूँ कि मेरा फेस दिखाई दे। अब क्या होता है हमारा ये ये सुन लेता है और उसकी आंखें एकदम चौंक जाती है और तभी बोलते हैं कि ऑनेस्टली वहाँ पर कुछ भी जो है लूज़ करने के लिए नहीं है और मैं तो सब कुछ देने के लिए तैयार हूँ करके। और आ, मुझे नहीं लगता कि ये अप्रोप्रिएट है इस तरीके से कहना, जबकि मिस्टर फैंग जो है उनकी एक फैमिली भी है। और ये बिल्कुल तो हमारा यही सोचता बिल्कुल सही कह रही है लड़की की, ये बिल्कुल अप्रोप्रिएट नहीं है। जिन याओ जो है वो मेरा है और उन लोगों को भूलना नहीं चाहिए कि जिन याओ जो है वो टेक करना यानी उसका रिलेशनशिप है। और तभी एक आवाज़ आती है जो कह कोई कहता है कि सारे आदमी एक जैसे ही होते हैं। एक लड़की बोलती है ऐसा नहीं है कि वो मिस्टर फैंग जो अभी शादी हो चुकी है उनकी, और यदि उनकी शादी भी हो चुकी होती तो कौन उन्हें इधर उधर दूसरी लड़कियों के साथ घूमने फिरने के लिए रोक सकता है करके। और ऐसे जो गुड लड़के दिखते हैं उनके एक्ट के लिए तुम लोग ऐसे बुद्धू मत बनो करके। अब वो इमेजिन कर रही है कि हमारा जो सीईओ है ना वो दिखता भर गुड है, लेकिन हो सकता है उसकी आदतें सही नहीं हो और वो दूसरी लड़कियों के साथ भी इधर उधर जाता हो। और कोई भी देख सकता है कि जो ये जिन याओ है वो प्रिटेंड कर रहा है एक अच्छा आदमी होने का। और तभी क्या होता है, आ, दूसरी लड़की बोलती है हाँ उसने तो ये भी नहीं बताया कि उसका लवर कौन था, और यदि सच में कोई वो लोग एक दूसरे को प्यार करते होते तो अपना लव पब्लिक में दिखाते, इस तरीके से हाइड नहीं करते। और मुझे तो ऐसा लगता है कि उसका पार्टनर जो है अगली होगा और वो पब्लिक में इसलिए सीईओ जो है हमारा जिन याओ जो है वो अपने पार्टनर को इसलिए पब्लिक में नहीं दिखाना चाहता होगा करके। अब क्या होता है, ये ये सब बातें सुनता है और गुस्सा होता है और बोलता है कि तुम अगली होगे और तुम ट्रबल में हो, मेरा जो पार्टनर है आ, आ, मेरे मतलब जिन याओ का तो मैं ही पार्टनर हूँ और मैं खुद तुम लोगों के सामने हूँ, तो तुम लोग आ, मेरी तरफ क्यों नहीं आते करके ये सब ये अपने मन में सोच रहा होता है। बेसिकली इन शॉर्ट हमारा ये जो है अभी थोड़ा जेलस हो गया है।
अब क्या होता है, हमारा ये जो है ना बहुत गुस्से में भी होता है और थोड़ा सा सैड भी होता है, क्योंकि सब लोग की जो नज़र है अभी फ़िलहाल सीईओ पे है और ये जो है इस वक्त बहुत जेलस है। अब वो खाना खाने में बैठते हैं और उसका ध्यान बिल्कुल भी खाने में नहीं होता। तो जिंग पूछती है कि मिस्टर यी क्या फूड आपके लाइकिंग का नहीं है क्या? तो ये बोलता है नहीं इट्स फाइन, मैं जो हूँ बस थोड़ा सा अपसेट हूँ करके। अब जो हमारा ये है वो इधर उधर देखता है, मिस्टर लिन भी आके बैठते हैं और सोचता है कि मैं अभी इस वक्त किसी भी ट्रबल में नहीं जा सकता हूँ, अभी अभी मैंने ये कास्ट को ज्वाइन किया है करके, और, और इस तरह की गॉसिप जो है मुझे बहुत ही इम्पैक्ट डाल रहे हैं मेरे ऊपर, और यदि
मैं गुस्से में आ गया तो हो सकता है कि मेरा गुस्सा जो है वो शो के लिए ठीक ना हो। और जो ये सब है प्रोडक्शन की जो मेहनत है वो सब फिर ड्रेन हो जाएगी, मुझे अपने आप को कंट्रोल करना चाहिए। तो अपने मन में सोचता है कि मुझे ये जो है कंप्लीट करना पड़ेगा किसी भी तरह ये शो बिना गुस्सा किए हुए। तो लिंशी भी पूछता है, मिस्टर ई क्या हो गया आपको करके, हम और मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ करके। और फिर ये अपने मन में सोचता है ठीक है मैं जो हूँ डिस्कस करूँगा इन सब बातों के बारे में जिन याओ के साथ। और मिस्टर ई मिस्टर ई कह के आवाज़ आती है और फिर एकदम से वो होश में आता है और लिंशी पूछता है कि क्या प्रॉब्लम है, तो और ये भी बोलता है कि हाँ मिस्टर लिन क्या हुआ करके। तो मिस लिंशी बोलता है कि तुम जो आज थोड़ा डिफरेंट सा लग रहा है, कोई खोए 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 से हो और आपने कुछ खाया भी नहीं है, क्या आपको बहुत स्ट्रेस्ड लग रहा है। तो ये जो एकदम से ठीक हो जाता है, थोड़ा नॉर्मल बिहेव करता है, बोलता है हाँ मैं लिटिल स्ट्रेस्ड हूँ और मुझे सॉरी कहता है करके। और तभी लिंशी बोलता है आपने बहुत अच्छा जॉब किया है आज, बहुत अच्छा शॉर्ट्स वगैरह दिए हैं और अपने आप को ज़्यादा पुश मत करो, आपको अच्छे से खाना चाहिए और बाद में मैं कुछ फ्रूट्स वगैरह भी भिजवा दूँगा और मैं जाता हूँ जाके तभी मिस जिन बोलती हैं, जिन टिन बोलती है कि मैं भी जाके फ्रूट्स लेके आती हूँ और ये आपको जो है खाना खाने के बाद डाइजेशन में हेल्प करेगा और तब तक तुम जो वैन में रेस्ट कर सकते हो। ये बोलता है ओके थैंक यू करके। वैन में सब बैठे होते हैं लेकिन मिस जिन निकल जाती है। तभी ये अपॉर्चुनिटी देख के ही बोलता है कि मिस्टर लिन क्या जिन याओ यहाँ पर सेट पे मंथ के एंड में आने की प्लानिंग कर रहा है क्या, मैंने ऐसा सुना है। तो लिंशी बोलता है हाँ आ, आ, क्या आपको उसने नहीं बताया? तो हमारा ये बोलता है नहीं। आ, और तो लिंशी बोलता है कि वो यहाँ पर आएगा लेकिन एज ए रिलेटिव या फ्रेंड नहीं आएगा, वो इन्वेस्टर की तरह आएगा और वो शो का कंसल्ट करेगा और वो यहाँ पर टेक क्रू के साथ भी आने वाला है, कुछ नेसेसरी एडजस्टमेंट वगैरह इक्विपमेंट्स वगैरह लगेंगे उसके लिए। और क्या कहते हैं वो लोग सैम्पल्स भी लेंगे यहाँ पर, वो क्लाउड वॉक वाला जो उनका प्रोडक्ट लॉन्च हुआ था उसका। आ, और तुम तो जानते ही हो कि फिल्मिंग जो है प्रोसेस में है तो कुछ भी हो सकता है और अभी सारे डेवलपर्स भी क्रू को ज्वाइन करने वाले हैं। तो ये इमेजिन करता है कि कैसे जिनयाओ यहाँ आएगा और सब लोगों से मिलेगा और जो सीन है वो भी ठीक ठाक काम करेंगे। आ, तो ये बोलता है ठीक है, उसने मुझे ये सब बताया नहीं। तो लिंशी बोलता है कि हो सकता है उसके दिमाग से उतर गया हो और वैसे भी अभी तुम बहुत बिज़ी लग रहे हो अपने स्क्रिप्ट के साथ, तो हो सकता है इसलिए भी उसने तुम्हें नहीं बताया हो। तो ये बोलता है हाँ हो सकता है, आ, पर शायद उसने कुछ बहुत बार मेंशन भी किया था।
फिर ये बात बदलता है और बोलता है कि आप तो बहुत ही ज़्यादा बिज़ी हो करके। तो लिंशी बोलता है नहीं। तो ये बोलता है कि मैंने ऐसा सुना है कि मोयांग जो है वो आजकल बहुत बिज़ी है और वो आपको देख नहीं पा रहा है करके। तो मैं सोच रहा था कि आपको जो है थोड़ा टाइम निकालना चाहिए और मोमो के साथ बिताना चाहिए। तो लिंशी मुस्कुराता है बोलता है कि मैं कितना भी बिज़ी हूँ लेकिन मैं तुम लोगों के साथ हमेशा रहूँगा और ये सीरीज़ को कंप्लीट करूँगा और ये बहुत इजी हो जाएगा। और तभी ये एकदम से पॉइंट पकड़ता है कि लिंशी ने कहा बिज़ी, तो वो सोचता है कि बिज़ी किस चीज़ के साथ बिज़ी, तो एकदम से बोल देता है। अब लिंशी एकदम कंफ्यूज हो जाता है और यही बोलता है कि मेरा मतलब है कि आपको आपका ध्यान रखना चाहिए और आपको अपने फ्रेंड्स के साथ थोड़ा ज़्यादा बात करनी चाहिए। तुम तो जानते ही हो कि जो मुँह है वो कितना फ्रेंड्स को लेके केयर करता है और वो कितना टॉक भी करता है करके, स्पेशली जब वो रिलेशनशिप के बारे में बात करता है तो हम लोग अधिकतर अपने जो भी प्रॉब्लम होते हैं एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं और वो जो है बहुत ही थॉटफुल भी है। तो आप जो हो ना उससे बात कर सकते हो और आपको ज़्यादा बात करना चाहिए। लिंशी अभी भी थोड़ा कंफ्यूज हो रहा होता है, फिर भी यही बोलता है कि तुम जो हो जाके मोमो से ज़्यादा बात किया करो। तो लिंशी हंसता है और बोलता है ओके। अब ये सोचता है कि ठीक है, जितना मैं कर सकता था मोमो तुम्हारे लिए मैंने उतना कर दिया है करके। अब क्या होता है, दूसरी तरफ दिखाते हैं हमारा मोमो और हमारा सीईओ दोनों गोल्फ क्लब में पहुँचे होते हैं और गोल्फ खेल रहे होते हैं। और तभी हमारा जिन याओ बोलता है कि मोमो से बोलता है कि तुमने मुझे यहाँ नहीं बुलाया है क्या, और तो अब तुम नीचे क्यों देख रहे हो करके। अब मोमो सोच रहा होता है कि मैं कहाँ से बात चालू करूँ, तो मोमो बोलता है आ, हम लोग गुड फ्रेंड्स हैं, है ना, तो तुम मुझे बताओ क्या तुम मेरे से कुछ छुपा रहे हो करके। और एकदम से उसके पास जाके पूछता है और हम अच्छे फ्रेंड्स हैं पर तुम्हारे पास कुछ सीक्रेट्स भी है, और मैं जो हूँ तुम्हें जो हूँ बिल्कुल फ्रेंड की तरह ही मानता हूँ करके। तो क्या चल रहा है तुम्हारे और लिंशी के बीच में, तुम लोग ना कुछ तो है जो तुम दोनों के बीच में चल रहा है और मुझे बता रहे नहीं रहे हो, और मुझे ऐसा क्यों लगता है कि तुम लोग जो एकदम से क्लोज़ हो गए हो करके कि, और तुम लोग स्ट्रिक्टली स्पीकिंग कहूँ तो, और तभी हमारा जो सीईओ है वो बोलता है कि मैं लिंशी को पहले से जानता हूँ, तुमसे पहले से, और हम लोग जो हैं पहले सिर्फ एक दूसरे को ऐसे देखा करते थे। तो मुँह एकदम शॉक हो जाता है, बोलता है क्या मतलब तुम्हारा, तो तुम लोग एक दूसरे को इतने समय से जानते हो और तुम लोगों ने मुझे कभी बताया नहीं। तो सीईओ बोलता है तुमने कभी पूछा ही नहीं, और।
कंसिडरिंग टू कंसिडर करूँ यदि मैं तुम्हारी पर्सनैलिटी को तो तुम्हें अभी तक तो पता चल जाना चाहिए था। तो मोमो बेचारा फिर कंफ्यूज हो जाता है। तो सीईओ बोलता है, यदि मुझे सरप्राइज़ होता यदि तुम सिर्फ अभी जाके इस चीज़ को पॉइंट आउट करते तो, लेकिन तुमने अभी भी नहीं किया। और फिर वो बोलता है कि एक टॉप हायर जो मेजर फैमिली का है एज ए असिस्टेंट तुम्हारे यहाँ पर बहुत सालों तक काम करता आया है और तुमने कभी भी ये चीज़ को पता करने की कोशिश नहीं करी करके। मुझे ऑनेस्टली बहुत शौक लगा जब तुमने मुझे उसके साथ इंट्रोड्यूस कराया था। I thought मुझे ऐसा लगा कि और मैंने उसे किसी और के साथ मिक्सअप कर दिया है। और वो जो है लिंशी जो एक बहुत ही पावरफुल फैमिली से आता है जो कि नॉर्थ की है। और लेकिन वो फिर कुछ समय के लिए ग्रेजुएशन करने के बाद डिसअपियर हो गया था और उसने अपनी फैमिली को अबंडन भी कर दिया था और किसी को भी नहीं पता था कि लिंशी कहाँ चला गया करके। और जो लिन फैमिली थी उन्होंने भी कुछ नहीं कहा। और जितनी भी दूसरी फैमिलीज़ थी उन्होंने ऐसा अंदाज़ा लगाया कि कुछ तो हो गया है और र्यूमर्स फैला दी। और ऐसी भी र्यूमर्स थी कि लिंशी को किडनैप कर लिया गया और उसका जो मर्डर हो गया। और इस बात ने काफ़ी जो है उथल पुथल मचा दी थी। अब जो हमारा मोमो है वो बहुत ध्यान से सुनता है। फिर सीईओ फिर से बताता है कि मैंने कभी ऐसा सोचा नहीं था कि वो तुम्हारे लिए यहाँ एज ए असिस्टेंट काम करेगा। उसके जो ग्रैंडफादर हैं वो बहुत ही एंग्री थे और उस उनको जो ना हार्ट अटैक आ गया था और उनको हॉस्पिटल ले जाना पड़ा था। और तभी मोमो बोलता है ये तो प्योरली नॉनसेंस है और कि मुझे तो डाउट है कि उनको कोई स्ट्रोक स्ट्रोक आया होगा और वो भी लिंशी की वजह से। मेरे फादर जो हैं वो तो उन वो कितना भी एंग्री हो जाए और मुझे कितना भी मान ले, लेकिन उनको कभी भी स्ट्रोक नहीं आया। और तो प्रोबेबली जो है ये जो लिंशी के ग्रैंडफादर हैं वो काफ़ी वीक से होंगे और वो बीमार पड़ गए होंगे। अब सीईओ को समझ में नहीं आता है कि ये कैसे मोमो की फालतू बातों के साथ एडजस्ट करे, तो बेचारा ओके ओके कह देता है। और तभी मोमो बोलता है कि ठीक है हम यहीं पे रुकते हैं। और वो पूछता है कि आखिरकार क्या चल रहा है, क्या वो मेरे साइड में आके रिग्रेट कर रहा है क्या, और क्या वो मुझे छोड़ के जाने का प्लान कर रहा है क्या। अब सीईओ क्या बोल सकता है, तो सीईओ बस इतना बोलता है कि तुम्हें लिंशी के ऊपर थोड़ा भरोसा होना चाहिए। बेचारा मोमो अब बहुत परेशान होता है। फिर भी सीईओ बोलता है कि वो जो है तुमको बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है और तुमको बिल्कुल भी अभी तक रियलाइज़ नहीं हुआ है कि लिंशी तुमसे कितना ज़्यादा प्यार करता है। अब मोमो जो है बहुत कंफ्यूज कंफ्यूज हो, हो जाता है। वो पूछता है तुम किस बारे में बात कर रहे हो, क्या बात कर रहे हो। तो सीईओ जल्दी से बोलता है नेवर माइंड, तुम इस बात को भूल जाओ, और जाने लगता है। तो मोमो बोलता है रुको एक मिनट, तुम ऐसे नहीं जा सकते बिना एक्सप्लेन कर करे, मेरे साथ तुम मैस मत करो, और ये ठीक नहीं है तुम्हारा मेरे साथ मेस करना। और मैं बिल्कुल मेक श्योर करूँगा कि ये जो बहुत ही ज़्यादा बिज़ी हो जाए और उसको घर जाने का भी टाइम नहीं मिले, तब तुम्हें पता चलेगा कि अलोन होना कितना बुरा लगता है करके। <clears throat> तो सीईओ पलट के बोलता है इट्स फाइन, मैं जो हूँ एक एजेंसी खुद ही खोल लूँगा उसके लिए फिर। और आ, क्या है इसका, इसमें ग्रेट डील भी कुछ नहीं है, मैं मनी भी कमा लूँगा और अच्छे एम्प्लॉयज़ भी रख लूँगा और एक अच्छा टीम भी बना लूँगा। और तभी मोमो को और गुस्सा आता, बोलता है अरे तुम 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 ऐसे मेरे साथ कैसे रूडली बात कर सकते हो, और इसमें क्या अच्छा है, इतना ज़्यादा पैसे होने से क्या अच्छा हो जाएगा करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं हमारा सेट, जहाँ पर हमारा ये तरबूज खा रहा होता है और स्क्रिप्ट को पढ़ रहा होता है। पीछे लिंशी होता है और मिस चेंग होती है जो फ्रूट्स काट रही होती है। अब ना ये जो है <clears throat> बस वो इधर उधर देखता रहता है, उसकी पूरी जो आँखें हैं ना वो लिंशी के ऊपर ही है, क्योंकि वो लिंशी के वो कर रहा है, स्पाई भी कर रहा है। और फिर ना वो एक मैसेज टाइप करता है और बोलता है कि एक बात बताओ कि मैं कैसे अपने रिलेशनशिप को शो ऑफ करूँ लोकी में। तभी एक मैसेज आता है वेट अ मिनट, और फिर वो बोलता है कि आ, आ, कैसे मैं आ, ये दिखाऊँ लोगों को कि हम लोग एक दूसरे से प्यार करते हैं और इसे मैं आ, आ, मतलब छुपाऊँ भी और दिखाऊँ भी, तो ये कैसे कर सकता हूँ करके। अब क्या होता है, इतने में एक आदमी आता है जो उसके सामने आके खड़ा हो जाता है, जिसके बाल बड़े होते हैं और वो उसको देख रहा होता है। ऐसा मुझे तो ऐसा लगता है इस आदमी को देख के कि ये कुछ हमारे सीईओ की तरह नहीं मिलता जुलता है क्या, इसका कुछ नाम अभी तक बताया नहीं है, तो लेट्स सी आगे क्या होता है। अब ये जो है इसको देखता है और तभी अपने मन में सोचता है कि मुझे नहीं लगता कि ये आदमी मुझे देखने आया है, लेकिन तभी ये आदमी आके बोलता है कि हे यू, तो ये एकदम से घबरा जाता बोलता है हू मी, तो ये आदमी बोलता है यस यू. तो ये अपने मन में सोचता है कि क्या चल रहा है, ये जो है बहुत ही ज़्यादा अजीब तरीके से मुझे देख रहा है, क्या कि कोई ट्रबल क्रिएट करने के लिए आया है क्या, आखिरकार इस दुनिया में अर्थ पर क्या चल रहा है, क्या मैंने किस आदमी को क्रू में ऑफेंड किया था, ये कहीं वही लोग तो नहीं है। तो फिर भी ये जो है अपने इमोशंस पे काबू पाता है और हेलो बोलता है और पूछता है क्या कोई प्रॉब्लम है, तो ये आदमी जो है फिर से उसे देखता है, उसके पास जाता है और तभी बोल ये को लगता है कि पक्का ही उसे मारने वाला है, तो वो बोलता है अरे टेक इट ईजी करो। और मुझ तभी वो आदमी बोलता है मुझे आपका ऑटोग्राफ चाहिए। अब ही को होश आता है और एकदम से वो देखने लगता है और ये जो आदमी है लंबे बाल वाला, पर्पल हेयर्स वाला, वो बोलता है कि आप अपना ऑटोग्राफ मुझे देंगे क्या। तो इधर उधर देखता है और बोलता है कि मैं आपका फ़ैन नहीं हूँ, लेकिन मेरी सिस्टर जो है आपकी फ़ैन है, तो तुम क्या यहाँ पर मुझे साइन कर दोगे। तो ये खुश हो जाता है, ओके बोलता है और सोचता है कि मुझे तो इस आदमी ने डरा ही दिया था।
और अपने मन में सोचता है कि ग्लैड ये जो है आदमी यहाँ पर कोई ट्रबल करने नहीं आया, मुझे तो ऐसा लगा था कि ये मेरी पिटाई करने आया है। और तभी ये आदमी बोलता है कि हम एक फ़ोटो भी खींच सकते हैं, तो ये श्योर बोलता है। फिर ना ये दोनों मिलके ना फ़ोटो खींचते हैं, इधर उधर सब एंगल से फ़ोटो खींच ली जाती है और दोनों एक साथ भी पीस का साइन बनाते हैं और फ़ोटो खींचते हैं। और इतना कह के ये आदमी ना एकदम से सब सामान वामान लेता है और एकदम फुर्सा हो जाता है और इधर उधर देखता है, फिर सारे फ़ोटोज़ को दूसरी जगह पे जाके देखता है और एकदम खुश होकर आगे निकल पड़ता है। अब क्या होता है, दूसरी तरफ दिखाते हैं कि किसी ने फ़ोटो खींची है जिसमें हमारे सीईओ की रिंग दिख रही है। अब जो हमारा यी और सीईओ बात कर रहे हैं और हमारा यी जो है वही फ़ोटो खींच रहा है और बोल रहा है ये एंगल बेटर है करके। और इसमें वो बोलते हैं कि लेकिन तुम्हारा हैंड्स जो है बहुत एक्सपोज है एक्सपोज है और बहुत इजी होगा इसका ट्रेस लेना करके। और जो बहुत सारे जो है लोग होते हैं उनके जो फिंगर नेल्स होते हैं ना वो सेम दिखते हैं, तो I think लोग तुम्हें पहचान नहीं पाएंगे। तो सीईओ थोड़ा कंफ्यूज तो होता है, फिर भी पूछता है तो कि तुमने मुझे आधी रात को यहाँ पर हाथों का फ़ोटो खींचने के लिए बुलाया है क्या? आ, और तो ये बोलता है हाँ तो तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा है क्या, मैं इतने समय से स्टडी कर रहा हूँ how to show our love करके और एक हाई प्रोफाइल में लेकिन डिसेंट वे में करके, और ये सब जो है मैं किस लिए कर रहा हूँ, सब तुम्हारे लिए ही तो कर रहा हूँ। अब सीईओ बेचारा बहुत कंफ्यूज होता है कि आखिरकार इस तरह उसका आधी रात में बुला के उसके हाथ का फ़ोटो लेना <laughs> कैसे उसके लिए कोई कुछ कर रहा है। हाँ, और तभी बताता है कि जो मैन और वुमेन होते हैं उनमें बिल्कुल भी अपने इच्छाओं पर नियंत्रण रखने की क्षमता नहीं होती है और वो लोग हमारे बारे में बात करते हैं और वो ये देखना देख कर रहे हैं कि वो कैसे तुम्हारा अटेंशन गेन कर सकें करके। और ये सब ना मुझे पता चला और, और मैं ये सब चुपके से सुन लिया था। और उन्होंने ये भी कहा कि तुम मेरे से ट्रूली लव नहीं करते हो। ये कहते वक्त तो हमारे यी को एकदम से गुस्सा आ गया, उसकी नाक वाक भी लाल हो गई। और उन्होंने ये भी कहा कि मैं जो हूँ अगली होऊंगा, इसीलिए तुम मुझे पब्लिक में नहीं दिखाते हो। एनीवे अब जब मैं इसकी फ़ोटो ले लूँगा और इसे पोस्ट करूँगा सोशल मीडिया अकाउंट में तो लोगों को देखने दो कि हमारा जो लव है कितना ग्रेट है और आ, तभी ये भी पता चलेगा कि मैं तुम्हारे बारे में कैसा फील करता हूँ। अब क्या होता है, आ, दोनों फ़ोटो खींचते हैं एक साथ और बोलता है कि मैं ना पीछे का बैकग्राउंड जो है ना उसको फ़ोटोशॉप कर दूँगा।
तो सीईओ पूछता है कि तुम श्योर हो क्या कि तुम अपने आप को एक्सपोज करना चाहते हो करके। तो ये बोलता है मुझे डाउट है कि इसमें हमारे कुछ नोटिसेबल फीचर्स दिख रहे होंगे और ये इम्पॉसिबल है कि लोग हमारे फिंगरप्रिंट्स को इमेजेस के साथ मैच कर रहे हैं ना। आ, आ, बोलता है कि ठीक है मैं थोड़ा सा ब्लर कर देता हूँ हमारी सेफ्टी के लिए। तो सीईओ सिर्फ हंसता है और कुछ नहीं बोलता है। अब क्या होता है यहाँ पर दिखाते हैं हॉट सर्च में जो सीईओ की रिंग थी उसका आगे कुछ फिगर लिखा हुआ है, फिर उसमें लिखा होता है जिन याओ फैंग जो है वो गुड नाइट गुड मॉर्निंग लिखा होता है और जिन याओ जिन याओ जिन याओ करके बहुत सारा जिन याओ लिखा होता है। और लोग पढ़ रहे होते हैं कि कौन है इसके साथ, क्या किसी को पता चला, क्या किसी ने इसको ये र्यूमर्स को फॉरवर्ड किया है क्या। तो दूसरा आदमी बोलता है अभी तक नहीं। और जो रिपोर्टर्स हैं वो भी, उनको भी अभी तक कुछ पता नहीं चला। मतलब कि ये जो फ़ोटो है वो वायरल हो गई है और सब इधर उधर जानना चाह रहे हैं कि किसकी है किसकी नहीं है और इतना महंगा रिंग और वो भी जिनियाओ के हाथ में कैसे है करके।